हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study point with Nigam sir पर। तो आज हम लोग जो है इस वीडियो में, हाँ, सक्षम की जो किताब का है ये चैप्टर टू आज हम लोग देखेंगे, ठीक है। हाँ, आज हम लोग चैप्टर टू देखेंगे। एक चीज सभी लोग मेरी ध्यान रखिएगा कि सबसे पहले आप सभी लोग, हाँ बिल्कुल आप सभी लोग वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे, क्योंकि जो वीडियो है ये बिल्कुल जो है आपके लिए खास होने वाला है। हाँ बिल्कुल खास होने वाला है। ये किताब देखिए जो है ये आंगनवाड़ी कार्यकर्त्रियों के प्रयोग हेतु है, लेकिन यहाँ से आपके एग्जाम के लिए भी जो है ये ओवरऑल बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो चीज़ें सभी लोग ध्यान रखिएगा। फिर मैं अपनी बात को दोहराता हूँ कि वीडियो को पूरा जरूर देखना, साथ ही यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी सभी लोग जरूर कर देंगे, ठीक है ना। हाँ, इन चीज़ों को ध्यान रखिएगा। और ठीक शाम सात बजे जो है इस चैनल पर यस mukhy sevika की लाइव क्लास होती है। तो यहाँ पर देखेंगे हम लोग आज चैप्टर टू, हाँ, गर्भवती महिला का स्वास्थ्य एवं पोषण, ठीक है ना। हाँ, संपूर्ण वीडियो जरूर देखेंगे। तो देखिए लिखा है, जीवन की सभी अवस्थाओं में सही और पर्याप्त पोषण की आवश्यकता होती है, ठीक है ना। हाँ, जिससे कि विकास और वृद्धि सही दिशा में हो सके और दैनिक दिनचर्या करने हेतु स्फूर्ति और ऊर्जा बनी रहे, ठीक है ना। हाँ, अब देखिए जीवन की अवस्था कोई भी हो, सही और पर्याप्त हमें क्या चाहिए होता है, बोलो पोषण, ठीक है ना। हाँ, ना बहुत कम ना बहुत ज्यादा, ठीक है ना। हाँ, ध्यान रखिएगा सामान्य पोषण की बात करेंगे। चलिए आगे यहाँ पर देखिएगा अब आप लोग बिल्कुल देखिए, हाँ फिगर भी दिखा देते हैं, फिगर के द्वारा ज़्यादा चीज़ें अच्छे से समझ में आती हैं ओवरऑल, ठीक है। चलिए अगला पार्ट देखेंगे इसके बाद, बहुत ध्यान से हर एक पॉइंट देखेंगे, कुछ भी छोड़ेंगे नहीं। हाँ बिल्कुल कुछ भी नहीं छोड़ेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। यस, लिखा है, यह बात सर्वविदित है कि सही पोषण की आवश्यकता किशोरी और गर्भवती महिलाओं में सबसे अधिक होती है। एक महिला का पोषण आगे चलकर उसके स्वयं के स्वास्थ्य तथा पैदा होने वाले शिशु के विकास का आधार बनता है। बिल्कुल देखिए बहुत महत्वपूर्ण चीजें हैं। आगे देखिए, पर्याप्त पोषण के अभाव में, है ना, अगर पोषण का अभाव होगा तो क्या होगा बोलो, कुपोषण के पनपने की संभावना जच्चा और बच्चा दोनों में बढ़ जाती है। समझ में आ रहा है कि नहीं? हाँ देखिए अगर उचित पोषण नहीं मिलता है तो कुपोषण, हाँ कुपोषण की जो संभावना है जच्चा और बच्चा यानी कि माँ और उसके बच्चे दोनों में बढ़ जाती है।
कुपोषण पीढ़ी दर पीढ़ी चलने वाला चक्र है। जन्म से कमजोर बालिकाएं जिन्हें पर्याप्त पोषण नहीं मिलता, वह आगे चलकर कुपोषित किशोरियां और फिर कुपोषित माताएं बनती हैं। ठीक है, हाँ, किशोरावस्था में गर्भधारण, ठीक है, महिला व बच्चे में जटिलता की संभावना को और बढ़ा देते हैं। इस प्रकार कुपोषण के चक्र को तोड़ना अत्यंत जो है वो कठिन हो जाता है। गर्भवती महिलाओं को पोषण स्थिति पर ध्यान देना एक अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य है। आगे इसके बाद देखिएगा, यहाँ पर हम्म, बात करेंगे, देखिएगा मातृ पोषण की परिभाषा व उसके आयाम। तो मातृ पोषण गर्भधारण के पूर्व, ठीक है, हाँ, गर्भावस्था के दौरान और प्रसव पश्चात की अवधि में भ्रूण तथा महिलाओं, है ना, की संपूर्ण पोषण आवश्यकता को दर्शाता है। अब देखिए, गर्भधारण से पहले की अवस्था, प्री कंसेप्शन, ठीक है ना, हाँ, विवाह के पश्चात तथा गर्भधारण से पूर्व की अवस्था जो है ना, अत्यंत क्या है बोलो, महत्वपूर्ण है। इस समय योग्य दंपति को गर्भधारण का संयुक्त निर्णय लेना चाहिए तथा विवाहित जीवन की अवधि, बच्चे की वांछित संख्या एवं महिला की स्वास्थ्य व पोषण की स्थिति को ध्यान में रखते हुए ही निर्णय लेना चाहिए। सभी महिलाओं को पता होना चाहिए कि वो अपना वजन व लंबाई आंगनवाड़ी केंद्र पर करवाते हुए बीएमआई का पता लगा सकती हैं। हाँ, बीएमआई, ठीक है ना, हाँ, इससे संबंधित बिल्कुल मैंने वीडियो भी बनाया है, उसको आप लोग देख लीजिएगा। इससे उसे अपनी पोषण स्थिति ज्ञात हो सकेगी। इन बातों पर ध्यान देने से, पोषण की महत्ता को समझने से, परिवार नियोजन की सही जानकारी होने से दंपति स्वयं वह आने वाले सना शिशु को स्वस्थ भविष्य दे सकती है। देखिए, वीडियो को पूरा देखिएगा, थ्योरी का ये वीडियो है, हो सकता है थोड़ा सा आपको बोर फील हो, है ना, लेकिन नहीं, चीज़ें जो है मेरी बात को आप लोग बिल्कुल ध्यान से सुनेंगे, ठीक है, हाँ। और किसी भी कार्य को करते करते भी आप वीडियो को पूरा देख सकते हैं, क्योंकि हर एक पॉइंट यहाँ पर मैं पढ़ रहा हूँ, हाँ, जो महत्वपूर्ण चीज़ है वो आपको मैं बता भी रहा हूँ, ठीक है ना। आगे देखिए, यदि योग्य दंपति परिवार आरंभ करने का निर्णय लेते हैं तो आंगनवाड़ी होने के नाते, है ना, बिल्कुल उन्हें स्वास्थ्य व पोषण संबंधी आवश्यक जानकारी प्राप्त कराएं। इसमें आशा का भी सहयोग ले, किसका बोलो, आशा का, ठीक है ना, हाँ बिल्कुल। प्रोटीन है, अब यहाँ पर देखिएगा महत्वपूर्ण चीजें, प्रोटीन है, आयरन है व फोलेट युक्त है ना, बिल्कुल खाद्य पदार्थ का सेवन प्री कॉन्सेप्शन में करना लाभकारी होता है। ठीक है, हाँ बिल्कुल ध्यान रखिएगा, इससे संबंधित और, और क्या बोलो जानकारी जो है कहता है अगले प्रश्न पर दी गई है। तो आगे देखेंगे इसको। अब यहां पर देखिएगा गर्भधारण व परिवार नियोजन, तो इसकी बात करेंगे तो देखिएगा साक्ष्य दर्शाते हैं कि 18 वर्ष की आयु के पश्चात ही किशोरियां जो है मानसिक और शारीरिक रूप से गर्भधारण व जन्म देने के लिए परिपक्व होती हैं। 18 वर्ष, ये हाँ ये ध्यान रखिएगा, उम्र पूछ देता है कभी-कभी, 18 वर्ष के बाद ही, पहले नहीं। इस आयु के पश्चात विवाह व गर्भधारण करना महिला के स्वास्थ्य व पोषण की दृष्टि से जो है उचित रहता है। सुखद गर्भावस्था के अनुभव के लिए महिला को गर्भधारण के लिए है ना, हाँ बिल्कुल मानसिक रूप से तैयार होना जो है आवश्यक है। यह एक ऐसा निर्णय है जो दंपत्ति को बिल्कुल मिलकर लेना चाहिए। हाँ बिल्कुल ठीक है, हाँ बिल्कुल दंपत्ति यानी कि पति और पत्नी दोनों को मिलकर लेना चाहिए कि कब उन्हें जो है बिल्कुल बच्चे के बारे में सोचना है। ठीक है, हाँ यदि दंपत्ति गर्भधारण को विलंब करना चाहते हैं तो उन्हें परिवार नियोजन के विकल्पों को अपनाना चाहिए। सभी दंपत्ति को यह जानकारी दे कि पहले और दूसरे यस बच्चे में कम से कम 3 वर्ष का अंतराल रखना चाहिए। ये पॉइंट जो है ये एग्जाम में आ जाता है कि पहले और दूसरे बच्चे के बीच में है ना कम से कम कितने समय का अंतराल होना चाहिए, तो 3 वर्ष का। ठीक है, आगे देखिए, यदि किसी के पहले से ही 2 बच्चे हैं तो उस दंपति को छोटे परिवार के महत्व और लाभ एवं बड़े परिवार के होने की हानि के बारे में जागरूक करें। ठीक है ना, हाँ जागरूक करें और ऐसे दंपति को परिवार नियोजन के विकल्प के बारे में जानने व प्रयोग करने के लिए आशा से संपर्क करने को कहें। कम आयु में विवाह, कम अंतराल पर गर्भधारण और अधिक बच्चे सभी जो हैं ये कुपोषण के कारण होते हैं। ये कुपोषण के कारण ध्यान रखिएगा, कम आयु में शादी हो जाना कारण है, हाँ कम अंतराल पर जो है गर्भधारण, हाँ ध्यान रखिएगा, यस अंतराल कम है ना, जल्दी जल्दी बिल्कुल गर्भधारण और अधिक बच्चे पैदा करना, ये सभी क्या है बोलो कुपोषण के जो है कारण है। आगे देखेंगे इसके बाद, यस देखिएगा, हाँ जी बिल्कुल, गर्भवती महिलाओं की शीघ्र पहचान करने के लिए आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री को योग्य दंपत्ति से संपर्क बनाए रखना आवश्यक है। आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री आशा के समन्वय से अपने क्षेत्र में सुनिश्चित करें कि गांव में सभी योग्य दंपत्ति, है ना, हाँ, विवाहित परंतु जिनके वर्तमान में बच्चे नहीं है, ठीक है ना, हाँ, ध्यान रखिएगा, चिन्हित कर लिया जाए, यानी कि शादी हो गई हो लेकिन उनके अभी तक क्या नहीं है बोलो, बच्चे नहीं है, और उनको परिवार नियोजन के तरीकों के बारे में जानकारी मिल जाए। यदि चिन्हित योग्य दंपत्ति में, हाँ, महिला ने गर्भधारण कर लिया है तो ऐसे योग्य दंपत्ति को गर्भावस्था के दौरान शीघ्र पंजीकरण के महत्व के बारे में परामर्श दे। आंगनवाड़ी जो कार्यकर्त्री होती है, बिल्कुल A N M, A N M मतलब महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता, है ना, हाँ, के साथ समन्वय करके यह सुनिश्चित करे कि सभी नई चिन्हित गर्भवती महिलाएं जिनका मासिक धर्म, है ना, हाँ, ठहर गया है, उनको स्वास्थ्य विभाग के सहयोग से निश्चय किट, ध्यान रखिएगा, निश्चय किट, हाँ, गर्भावस्था परीक्षण किट कहते हैं इसे, ध्यान रखिएगा, निश्चय किट इसका नाम है और इसी को बोलते हैं क्या, गर्भावस्था परीक्षण किट, हाँ, उपलब्ध करा दी जाए ताकि गर्भधारण की पुष्टि हो सके, ठीक है। हाँ, मासिक धर्म, जो मासिक धर्म है ना वो ठहर गया है, इसका मतलब है, हाँ, प्रेगनेंसी के बिल्कुल लक्षण हो सकते हैं, क्योंकि ड्यूरिंग, हाँ, ड्यूरिंग देखिएगा गर्भावस्था में क्या होता है बोलो, मासिक धर्म जो है वो रुक जाता है, एब्सेंट हो जाता है। गर्भावस्था का शीघ्र पता लगने से गर्भावस्था के दौरान संभावित प्रतिकूल परिणाम की समय से पहचान व उससे बचाव करने में मदद मिलती है, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए, इसके बाद अगला देखिएगा, हर एक चीज यहाँ पर बहुत ही बारीकी से समझेंगे और वीडियो को बेशक आप लोग दो बार में देखिए, चार बार में देखिए, लेकिन पूरा जरूर देखिएगा, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल, देखिए गर्भावस्था के दौरान पोषण की आवश्यकता, तो नौ माह का गर्भकाल होता है, महिला एवं उसके गर्भ में पल रहे शिशु दोनों के लिए बहुत महत्वपूर्ण अवधि होती है। इस दौरान गर्भवती महिला को बहुत सारी आवश्यक बातों का ध्यान रखना पड़ता है। गर्भ में पल रहे शिशु एवं गर्भवती महिला के स्वास्थ्य एवं पोषण की देखभाल का उत्तरदायित्व केवल महिला का ही नहीं, यस, अपितु परिवार के अन्य सदस्य जैसे पति है, ससुर है, सास है, भाभी या ननद, सभी का होता है। गर्भावस्था और स्तनपान के दौरान महिला को सबसे अधिक पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। यह अतिरिक्त आवश्यकता बढ़ते भ्रूण की मांग तथा पर्याप्त स्तनपान कराने के लिए आवश्यक होती है। सही पोषण तथा समय से स्वास्थ्य सेवाएं लेने से गर्भावस्था के दौरान महिला का जो वजन है ना वो उचित दिशा में बढ़ता है, और सही पोषण नहीं होगा तो फिर क्या होगा बोलो, दिक्कतें आएंगी बिल्कुल।
गर्भ में शिशु का विकास सही होता है। यदि महिला को गर्भावस्था के दौरान सही पोषण नहीं मिले ना, ठीक है ना, तो क्या होगा बोलो, ना केवल महिला का स्वास्थ्य प्रभावित होगा बल्कि जो कमजोर शिशु है ना, बिल्कुल, बल्कि कमजोर शिशु पैदा होने की भी संभावना यस बढ़ जाती है। कमजोर शिशु का मानसिक एवं शारीरिक विकास भी कमजोर होता है। रोग प्रतिरोधक क्षमता क्षीण होने के कारण संक्रमण की संभावना जो है अधिक होती है और बच्चा स्कूल में पढ़ने लिखने में पिछड़ जाता है। हर एक चीज। अब देखिएगा यहाँ पर, हाँ, मुख्य खाद्य समूह तथा उनके स्रोतों की बात करेंगे तो देखिए यहाँ पर देखिए दालें और फलियां, फिगर देखिएगा। अब यहाँ से क्या मिलेगा बोलो, प्रोटीन मिलेगा, ठीक है। हाँ, इसमें देखिए राजमा है, नट्स है, तिलहन है, चना दाल है, काला चना है, मल, हाँ मलका यानी कि मसूर की दाल, ठीक है ना, मलका यानी कि मसूर की दाल। तो ये सब क्या है बोलो, इनसे खूब बढ़िया सा प्रोटीन मिलेगा, ये प्रोटीन के स्रोत हो गए। अब थोड़ा और देखेंगे यहाँ पर, हाँ थोड़ा और देखेंगे, देखिए यहाँ पर लिखा है गहरी हरे पत्तेदार सब्जियां व शाक, तो यहां से क्या मिलेगा, विटामिन और खनिज पदार्थ मिलेगा। दूसरी साइड में चले आओ, दूध और दूध से बने पदार्थ, तो इनसे क्या मिलेगा बोलो, दूध से क्या मिलेगा, कैल्शियम मिलेगा खूब, है ना, प्रोटीन भी मिल जाएगा, विटामिन मिल जाएगा, इसमें फट फैट भी है, वसा भी है, ठीक है। अब आगे देखिएगा, यस यहां पर देखिएगा ओवरऑल जो नॉनवेज होता है वो भी बेस्ट होता है, जैसे अंडा है देखिए, मांसाहारी चीजें है ना, तो इनसे क्या होता है बोलो, प्रोटीन। यदि परिवार में ना खाया जाता है तो दूध या दूध से बने पदार्थ की मात्रा बढ़ाएं, ठीक है। अब ये देखिएगा, हाँ नॉनवेज है बहुत सारे परिवारों में नहीं खाया जाता है, जहां पे नहीं खाया जाता है उस कंडीशन में क्या है बोलो, दूध या दूध से बने पदार्थों की मात्रा को बढ़ाना चाहिए, यहां से जो है उन्हें उचित पोषण मिलेगा। आगे देखिए, विटामिन ए बहुत जरूरी है, हाँ बहुत जरूरी विटामिन ए है, ध्यान रखिएगा, पीले और नारंगी गूदे वाले फल व सब्जियां, ध्यान रखिएगा। हाँ विटामिन ए बिल्कुल उचित मात्रा में लेना चाहिए, बहुत ही जरूरी है, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे इसके बाद, बहुत ध्यान से समझ लीजिएगा, बिल्कुल जी बढ़िया, हाँ बहुत अच्छे, हम्म ये पेज है, चलिए देखिएगा, इस पर भी बहुत सारी महत्वपूर्ण चीजें मिलेंगी। तो यहां पर देखते हैं हम लोग क्या होगा, ध्यान से समझिएगा। चित्र बना हुआ है, गर्भावस्था तथा प्रसव पश्चात अतिरिक्त कैलोरी की आवश्यकता। तो देखिए गर्भवती महिला है ना, गर्भवती महिला को जो है अतिरिक्त 350, ठीक है, हाँ 350 यहां पर देखिए कैलोरी लिखा हुआ है।
ये ध्यान रखिएगा, ओवरऑल 300 कैलोरी होता है, ठीक है। हाँ, गर्भवती जो महिला होती है उसको कितना बोलो, हाँ 300 कैलोरी, 350 लिखा है, इसका मतलब बिल्कुल 300 से 350 सटीक ज्यादातर आपको ये मिलेगा। और इसी प्रकार धात्री महिला, धात्री मतलब स्तनपान कराने वाली, देखिए यहाँ पर 600 लिखा है, हाँ बेस्ट जो होता है वो 500 होता है, ये ध्यान रखिएगा, बेस्ट क्या है बोलो 500, ठीक है। हाँ समझ रहे हैं ना, बिल्कुल इसके आसपास होगा, बिल्कुल इसके आसपास होगा, ये ध्यान रखिएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। सामान्य महिला की दैनिक कैलोरी की जो आवश्यकता है वो 1660 किलो कैलोरी होती है, ये लिखा हुआ है। इसका मतलब एग्जाम में जो राइट आंसर होगा वो बिल्कुल इसी के आसपास होगा, ज्यादा दूर नहीं होगा, ठीक है। हाँ इस चीज को ध्यान रखेंगे। चलिए जी आगे बढ़ेंगे। आगे देखिए क्या लिखा है, कमजोर शिशु का मानसिक एवं शारीरिक विकास भी कमजोर होता है। अब देखिए अगर बच्चा कमजोर है तो चाहे उसका मानसिक विकार हो या फिर शारीरिक विकार हो, है ना, बिल्कुल दोनों प्रकार के जो विकास हैं वो कैसे होंगे बोलो, कमजोर होंगे। रोग प्रतिरोधक क्षमता क्षीण होने के कारण संभावना जो है किसकी, संक्रमण की अधिक होती है और बच्चा स्कूल में पढ़ने लिखने में पिछड़ जाता है। अब आगे देखिएगा, इसके बाद गर्भावस्था के दौरान देखभाल और आवश्यक जानकारी की बात करेंगे। तो देखिए क्या है, किसी भी गर्भवती महिला को उसके प्रसव के संभावित समय तिथि की जानकारी होना जो है वो आवश्यक है, जिससे कि वह गर्भावस्था के विभिन्न चरणों में प्राप्त की जाने वाली सेवाओं तथा आवश्यक तैयारी के बारे में जो है वो जागरूक रहे। प्रसव की संभावित तिथि की गणना करने का तरीका नीचे देखिए लिखा है, बॉक्स में दिया गया है। अब यहां पर देखिए ये बहुत जरूरी है भाई, पहले से पता नहीं होगा लगभग तो फिर कैसे काम चलेगा। प्रसव की संभावित तिथि, इसे क्या बोलते हैं बोलो, ईडीडी है ना, हाँ की गणना। देखिए महिला की अंतिम महामारी के पहले दिन से गिनते हुए इसमें जो है 9 माह 7 दिन जोड़ देने से प्रसव की संभावित तिथि अर्थात ईडीडी निकाली जा सकती है। ये सामान्यता जो है देखिए 280 दिन, हाँ, या कह लो 40 सप्ताह या फिर लगभग 9 माह 7 दिनों के बराबर होती है। 280 दिन कह सकते हैं, 40 सप्ताह कह सकते हैं या फिर 9 माह 7 दिन। फॉर एग्जाम्पल लेंगे यहां पर, उदाहरण की बात करेंगे, यदि अंतिम महामारी के पहले दिन की जो तारीख है वो क्या है बोलो, 10 सितंबर 2020 है ना, यस, तो 9 माह बाद, ठीक है, हाँ 9 माह बाद क्या आएगा बोलो, 10 जून 2021 आ जाएगा। और इसमें 7 दिन जोड़ने पर जो है तारीख क्या मिलेगी, 17 जून 2021। प्रसव की अनुमानित तारीख क्या है बोलो, तो 17 जून 2021। तो कितना जोड़ा जाता है बोलो, 9 माह 7 दिन जोड़ा जाता है।
आगे देखिए नोट, नोट पढ़ लेते हैं क्या है। इस विधि से प्रसव की अनुमानित तिथि का पता लगाया जा सकता है। शिशु प्रसव की अनुमानित तिथि से पंद्रह दिन पहले या पंद्रह दिन बाद कभी भी जन्म ले सकता है बच्चा, ठीक है ना। हाँ, अब जो अनुमानित देखिएगा, हाँ जो तिथि होती है ना, इसके पंद्रह दिन पहले या पंद्रह दिन बाद, बस इतना काफी है। हाँ, इधर उधर इतना, ठीक है। हाँ, मैक्सिमम केसों में ध्यान रखिएगा। हाँ, बाकी देखिएगा बहुत से केसों में क्रिटिकल समस्याएं होती हैं तो वहां पर सिजेरियन डिलीवरी करा देते हैं, वो अलग चीज है, हम नॉर्मल की बात कर रहे हैं, ठीक है। हाँ, नॉर्मली जो है ये टाइम पीरियड होता है। तो ईडीडी देखिए निकालने का क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। हाँ, चलिए आगे इसके बाद देखिए, तो देखिए गर्भावस्था में महिला की वजन वृद्धि की बात करेंगे। नौ माह के कार्यकाल को तीन तीन माह के तीन तिमाही में बांटा गया है। नौ माह का देखिए जो कार्यकाल है ना, इसको तीन तीन यानी कि तीन ट्राइमेस्टर बना दिए गए, ठीक है ना, तीन तीन महीने के, क्योंकि हर तिमाही में गर्भवती महिला की आवश्यकता अलग अलग होती है। पूरे गर्भावस्था के दौरान महिला का जो वजन है ना वो दस से बारह किलोग्राम बढ़ना आवश्यक है पूरे गर्भावस्था में। यदि गर्भवती महिला का वजन गर्भावस्था के दौरान दस से बारह किलोग्राम नहीं बढ़ता तो कम वजन वाले शिशु के जन्म की संभावना बढ़ जाती है। यह वजन वृद्धि अलग-अलग तिमाही में जो है वो अलग-अलग होती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, इसके बाद देखिएगा, हाँ सारी चीजें बिल्कुल हर एक पॉइंट बिल्कुल यहाँ पर देखिए फिगर से ओवरऑल गर्भावस्था के दौरान वजन वृद्धि की बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जी बिल्कुल वजन वृद्धि देखिए गर्भावस्था के महीने, तो शुरुआत से चले चौथे महीने तक जो है कितना बढ़ा बोलो, डेढ़ किलो बढ़ गया। पांचवें महीने में फिर डेढ़ किलो बढ़ा, अब तेजी से बढ़ेगा है ना, शुरुआत में समय लगता है। फिर छठे महीने में जो है दो किलो, सातवें में भी दो किलोग्राम, आठवें में भी दो किलोग्राम और नवें महीने में जो है वो डेढ़ किलोग्राम, ठीक है। हाँ तो बिल्कुल देखिए पूरा कितना हुआ, डेढ़ डेढ़ तीन दो पाँच दो सात दो नौ एक दस साढ़े दस है ना, दस से बारह मैंने बोला, ये नियर अबाउट होता है, ठीक है। हाँ नियर अबाउट होता है, लगभग में होता है, यही क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिया जाता है। यस, अब आगे देखिएगा, पहली तिमाही की गर्भवती महिलाओं को दी जाने वाली आवश्यक जानकारियां। पहली तिमाही में भ्रूण का विकास, देखिए एक माह, दो माह और फिर बोलो तीन माह। तो एक माह में देखिए आकार, फिर दूसरे में देखिए और फिर तीसरे में देखिए, सब कुछ है। अब यहां पर देखिए क्या है, यस, शीघ्र पंजीकरण, गर्भ का पता चलते ही गर्भावस्था के पहले महीने में आंगनवाड़ी केंद्र पर पंजीकरण करवाना चाहिए, पता चले तुरंत, ठीक है। हाँ बिल्कुल, क्योंकि समय से पंजीकरण होने पर गर्भवती महिला को स्वास्थ्य एवं संबंधित सभी आवश्यक सेवाएं मिलने लगती हैं तथा किसी भी प्रकार की संभावित जटिलता की पहचान है ना बिल्कुल समय से हो सकती है। आगे देखिए, मातृ एवं शिशु सुरक्षा कार्ड, जिसे क्या बोलते हैं कार्ड है ना, हाँ, पंजीकृत होने के बाद गर्भवती महिला को एएनएम यानी कि महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता के द्वारा यस से संपर्क कर अपनी पहली प्रसव पूर्व जांच भी करवानी चाहिए। एएनएम से प्राप्त एमसीपी कार्ड गर्भावस्था व पाँच वर्ष तक के शिशु की स्वास्थ्य व पोषण डायरी के समान है। एमसीपी कार्ड को संभाल कर रखना बहुत आवश्यक है क्योंकि उसमें गर्भवती महिला के प्रत्येक, गर्भवती महिला के प्रत्येक, अब प्रत्येक क्या देखिए, हाँ जी बिल्कुल पूरा देखना। अब यहां पर देखिएगा, पूरा देखिएगा बिल्कुल, चाहे भले दो बार में देखिए चार बार में। प्रत्येक प्रसव पूर्व जांच की जानकारी एएनएम द्वारा भरी जाती है। ठीक, किसके द्वारा भरी जाती है? एएनएम के द्वारा। इसमें गर्भावस्था संबंधित देखभाल के आवश्यक संदेश भी होते हैं। प्रत्येक प्रसव पूर्व जांच के लिए तथा प्रसव, है ना, हाँ, प्रसव के समय एमसीपी कार्ड को लेकर स्वास्थ्य केंद्र, आंगनवाड़ी केंद्र, अस्पताल में जाना चाहिए, जिससे कि कोई भी, है ना, कोई भी स्वास्थ्य कार्यकर्ता, चिकित्सा, चिकित्सक क्या है बोलो, गर्भावस्था की प्रगति के बारे में जानते हुए क्या करे बोलो, परामर्श दे सके, क्योंकि इसके बारे में जो है उसी में तो लिखा है। प्रसव पूर्व की जांच करेंगे। अब देखिए, प्रत्येक गर्भवती महिला को कम से कम चार प्रसव पूर्व जांच लेने की सलाह देनी चाहिए। क्वेश्चन बन गया, कम से कम चार। इसमें से पहली तिमाही में एक, दूसरी तिमाही में एक तथा तीसरी तिमाही में कम से कम दो बार। देखिए, पहली में एक, दूसरी में एक और तीसरी में दो विजिट। हाँ, समझ लीजिएगा। प्रत्येक प्रसव पूर्व जांच के समय निम्नलिखित सेवाएं स्वास्थ्य विभाग के माध्यम से दी जाती हैं। अब देखिए इसमें क्या है, टेटनस और वयस्क डिप्थीरिया इंजेक्शन, है ना, यस, पहले इसे टीटी बोलते थे, अब क्या बोलते हैं बोलो, टीडी। आगे देखिए इसमें क्या है, रक्तचाप की जांच, वजन की कमी, खून की जांच, और इसके अंतर्गत पेशाब की जांच और पेट की जांच, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ेंगे इसके बाद। अब देखिए क्या लिखा है, एक जांच जरूर चिकित्सक की देखभाल में अस्पताल में करवानी चाहिए। सरकारी अस्पतालों में प्रत्येक माह की नौ तारीख, ये पॉइंट ध्यान रखिएगा, नौ तारीख को प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान के तहत सभी गर्भवती महिलाओं की मुफ्त जांच स्वास्थ्य इकाई में की जाती है। कब बोलो? नौ तारीख को। यस, हर महीने प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान के तहत। ये सारे पॉइंट याद रखिएगा। अस्पताल में क्या लिखा है, अस्पताल में एक प्रसव पूर्व जांच करवाने से गर्भ की स्थिति का पता चलता है और साथ ही साथ गर्भ में पल रहे शिशु के विकास की जानकारी भी प्राप्त होती है।
टीकाकरण देखिए, हाँ, टेटनस और वयस्क डिप्थीरिया अर्थात टीडी के दो टीके अवश्य लगवाने चाहिए। कितने टीके लगते हैं बोलो? दो, ताकि टेटनस जैसी गंभीर बीमारी से बचा जा सके। दोनों टीकों के मध्य जो है बीच में, यस ये क्वेश्चन भी आता है, चार सप्ताह का जो अंतराल है वो होना चाहिए। चार सप्ताह का मतलब लगभग एक महीना कह लीजिए या अट्ठाईस दिन कह लीजिए। यदि पिछला गर्भधारण तीन वर्ष के अंदर हुआ हो, हाँ देखिए अगर पिछला गर्भधारण जो है वो तीन वर्ष के अंदर हुआ हो, यस, और महिला को दो खुराकें मिली थी, किसकी बोलो? टीडी की, ठीक है, तो इससे तो इस गर्भावस्था में एक टीका ही लगेगा। यस, आगे इसका मतलब एक लगेगा, वो भी कौन सा? बूस्टर डोज लगेगा। यस, आगे देखिए, रक्तचाप की जांच यानी कि ब्लड प्रेशर। हाँ बिल्कुल, चित्रों के माध्यम से देखिए सारी चीजें बहुत अच्छे से समझ में आती हैं। यस, ध्यान दीजिएगा, रक्तचाप गर्भवती महिला की प्रत्येक प्रसव पूर्व जांच के दौरान रक्तचाप की जांच करना आवश्यक है, बिल्कुल आवश्यक है। गर्भावस्था के दौरान रक्तचाप सामान्य से अधिक होने से गर्भवती स्त्री के नाल के द्वारा शिशु तक पहुंचने वाले रक्त में बाधा उत्पन्न हो सकती है, जिससे शिशु को पर्याप्त पोषण नहीं मिल पाता है। इसके संभावित परिणाम यह होते हैं कि शिशु कम वजन का हो सकता है, समय से पहले जन्म ले सकता है या फिर शिशु मृत पैदा हो सकता है। ठीक है ना। चलिए आगे इसके बाद देखेंगे अगला पेज। चलो अगला पेज देखो, देखो क्या है। हाँ जी बिल्कुल बढ़िया। तो यहां पर देखिएगा बात करेंगे वजन, तो वजन की जांच की बात कर लेते हैं। अरे गर्भवती महिला को प्रत्येक माह एक बार आंगनवाड़ी केंद्र पर जाकर वजन अवश्य करवाना चाहिए और एमसीपी कार्ड के पृष्ठ चार में वजन के कॉलम में रिकॉर्ड करवाना चाहिए, क्योंकि इससे पता चलता है कि गर्भ में शिशु का विकास ठीक से हो रहा है अथवा नहीं। प्रथम तिमाही में वजन वृद्धि बहुत कम होती है, है ना। इस तिमाही में महिला का पंजीकरण करने के समय उसका वजन अवश्य ले और एमसीपी कार्ड में रिकॉर्ड करें, क्योंकि वजन का यह माप गर्भावस्था के दौरान हुई वजन वृद्धि का आधार बनता है। अब यहां पर देखिएगा, बिल्कुल आगे ध्यान दीजिएगा, खून की जांच। खून की जांच है एनीमिया। एनीमिया का पता लगाने के लिए हीमोग्लोबिन का स्तर जानना आवश्यक है। इसके लिए खून की जांच जो है वो अवश्य करनी चाहिए। यदि हीमोग्लोबिन, ध्यान रखना यहां पर जो मानक लिया है सात ग्राम पर डेसीलीटर से कम है तो ये गंभीर एनीमिया का सूचक है। ध्यान रखिए, हाँ, अगर सात ग्राम पर डेसीलीटर से कम है ना तो फिर ये गंभीर एनीमिया का लक्षण है। इसका मतलब खून की कमी जो है वो ज्यादा है।
एवं उपचार हेतु तुरंत नजदीकी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र यानी कि सीएससी पर अवश्य जाना चाहिए। यदि हीमोग्लोबिन सात से ग्यारह ग्राम पर डेसीलीटर के मध्य है तो भी ध्यान देने की आवश्यकता है। ठीक है, हाँ, तब भी क्या है बोलो, ये एनीमिक है, है ना, बिल्कुल एनीमिक है। यस, अगर ग्यारह से नीचे है, ध्यान रखिएगा, तब भी क्या है बोलो, ये एनीमिक है। चलिए आगे देखेंगे, इसके बाद भोजन की बात करेंगे। गर्भावस्था की प्रथम तिमाही में गर्भवती महिला, यस, गर्भवती महिलाएं जो है ना, जी मिचलाना, यस, एवं उल्टी जैसे लक्षणों का अनुभव करती हैं। प्रथम तिमाही के लक्षण हैं ये, जिससे खाने में अनिच्छा होती है, फिर भी उन्हें दिन में तीन बार जरूर बिल्कुल भोजन लेना चाहिए। ध्यान रखिएगा, क्योंकि यह गर्भ में पल रहे शिशु के पोषक तत्वों की आवश्यकताओं को पूरा करता है। गर्भावस्था के इस तिमाही में शिशु की हड्डियों के विकास के लिए गर्भवती महिलाओं को अपने हाँ, अपने भोजन में जो है ना कैल्शियम युक्त भोज्य पदार्थ जैसे दूध है, दही है, पनीर है, रागी है, तिल के बीज है, बथुआ है एवं मेथी के पत्ते सम्मिलित करने चाहिए। गर्भवती महिला को भारी कार्यों से परहेज करना चाहिए। यस, जो प्रेग्नेंट लेडी है उसको भारी यानी कि वजन वाली जो चीजें हैं, अगर इससे संबंधित कोई कार्य है तो उन्हें नहीं करना चाहिए। गर्भावस्था के दौरान महिलाओं को दोपहर में भोजन के बाद कम से कम दो घंटे आराम करना चाहिए और रात में कम से कम आठ घंटे की नींद लेनी चाहिए। ये सारी चीजें बिल्कुल बेस्ट हैं। आगे देखिए, पहली तिमाही में भोजन किस प्रकार का लेना चाहिए, तो देखिए पहली तिमाही में एक दो तीन माह है ना, दिन में कम से कम पहली चीज दिन में जो है कम से कम तीन बार जो है पूरा भोजन जरूर करें। भोजन की थाली देखो, यस, दिन में कितनी बार, तीन बार, तीनों टाइम का देखिए यहाँ पर भोजन दिया गया है कि क्या क्या खाना चाहिए। चलिए चित्र आपने देख लिया है, आगे इसको पढ़ भी लेते हैं तभी तो समझेंगे। पहले तिमाही में ही शिशु का हाँ मस्तिष्क एवं मेरुदंड का विकास शुरू हो जाता है। कौन सी तिमाही में? फर्स्ट, जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर होता है इसी में शिशु का जो ब्रेन है और जो मेरुदंड है इनका विकास क्या है बोलो शुरू हो जाता है। पहले तिमाही में प्रतिदिन एक फोलिक एसिड की गोली का सेवन करें, क्योंकि बच्चे के मस्तिष्क और मेरुदंड के संभावित जन्म दोषों के खतरे को कम करने में सहायक है। अतः गर्भवती महिला को अपने भोजन में प्रोटीन है ना, फोलेट, प्रचुर खाद्य सामग्री जैसे देखिए राजमा, सोयाबीन, पालक का साग, सेम की फली, सरसों का साग सम्मिलित करना चाहिए। यदि परिवार में मांसाहारी भोजन लिया जाता है तो अंडा, मांस, मछली, चिकन व लीवर है ना इत्यादि भी ले सकते हैं। ठीक है, हाँ बिल्कुल।
जी बढ़िया, आगे देखिएगा। हाँ, इसके बाद देखिए आगे देखेंगे, इसके बाद क्या होगा। हाँ, यहाँ पर देखिएगा लिखा है गोद भराई दिवस तथा शगुन कार्ड। तो प्रत्येक आंगनवाड़ी केंद्र में जो महिलाएं गर्भवती हुई हैं उनके लिए गोद भराई दिवस मनाया जाता है। इस दिवस के माध्यम से पहले तिमाही की चिन्हित नई गर्भवतियों को आंगनवाड़ी केंद्र पर आमंत्रित करते हुए उन्हें स्वास्थ्य व पोषण के आवश्यक बिंदुओं पर जानकारी दी जाती है। ठीक है, हाँ जी बिल्कुल। आगे देखिए, इसमें ये देखेंगे, देखिए आईसीडीएस उत्तर प्रदेश द्वारा गर्भवती महिलाओं के सुलभ प्रयोग हेतु शगुन कार्ड बनाया जाता है। इस कार्ड में गर्भवती महिला प्रत्येक तिमाही में अपना पोषण कैसे सुनिश्चित करे, क्या करे और क्या नहीं करे, इसकी जानकारी दी गई है। इस कार्ड को देखिए, बिल्कुल हाँ, इस कार्ड को जो है Bal Vikas UP dot G O V dot in से डाउनलोड किया जा सकता है। बिल्कुल, कौन सी साइट है आप लोग समझ गए होंगे। ये देखिएगा शगुन कार्ड है, है ना। थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा देते हैं तो बिल्कुल ज़्यादा थोड़ा सा क्लियरिटी ज़्यादा आएगी। ठीक है, हाँ बिल्कुल। देखिए एक से तीन माह, हाँ क्या क्या है ध्यान दीजिएगा, बिल्कुल शगुन कार्ड है ये। देखिए क्या करें और क्या ना करें, इन सभी पॉइंटों को पढ़ लीजिएगा। चार से छः और सात से नौ, ठीक है, हाँ पूरे पॉइंट पढ़ लीजिएगा कि इसमें देखिएगा क्या करना है और क्या नहीं करना है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। चलिए मैं बता देता हूं फिर भी, देखिएगा प्रथम त्रैमास है ना, क्या करना चाहिए। तो गर्भ का पता चलते ही आंगनवाड़ी केंद्र पर पंजीकरण कराएं और हर माह स्वास्थ्य का जांच कराएं। टिटनेस डिप्थीरिया यानी कि टीटी का पहला टीका लगवाएं। फॉलिक एसिड की एक गोली रोज खाएं। प्रतिदिन तीन बार पूरा भोजन करें। सभी खाद्य समूहों में से हर चीज है ना शामिल हो। खाना खाने से पहले हाथ जरूर धोएं। फल एवं सब्जियों का प्रयोग करने से पूर्व अच्छी तरह से धोएं। अब देखिए क्या ना करें, एक से तीन माह की बात है, कच्चा दूध ना पिए, दूध को जो है उबाल कर पिए, ठीक है। हाँ, चाय है एवं कॉफी कम पिए। धूम्रपान इत्यादि का सेवन तो बिल्कुल भी नहीं करना है। डॉक्टर की सलाह के बिना कोई भी दवाई भी नहीं लेनी चाहिए। अब देखिएगा, हाँ सेकेंड ट्राइमेस्टर की बात करेंगे। हर माह अपनी स्वास्थ्य जांच एवं वजन कराएं। टिटनस डिप्थीरिया यानी कि टीडी का दूसरा टीका लगवाएं। प्रतिदिन एक फोलिक एसिड की गोली नींबू पानी के साथ सोते समय खाएं। कैल्शियम की दो गोली प्रतिदिन खाएं, ये क्वेश्चन आ सकता है, देखिएगा, कैल्शियम की दो गोली प्रतिदिन खाएं। आगे प्रतिदिन तीन बार पूरा भोजन और दो बार पौष्टिक नाश्ता करें। रात में आठ घंटे की नींद ले और दिन में जो है दो घंटे क्या करें बोलो, आराम करें। क्या ना करें तो देखिए आयरन फोलिक एसिड की गोली दूध चाय कॉफी के साथ ना खाएं, ये ध्यान रखिए बिल्कुल। हाँ, आयरन और फोलिक एसिड की जो गोली है ना, दूध चाय और कॉफी के साथ नहीं खाना है। आयरन फोलिक एसिड की गोली को कैल्शियम की गोली के साथ भी ना खाएं। आगे देखिए इसके बाद, हाँ, सात से नौ हर माह अपनी स्वास्थ्य जांच एवं वजन कराएं, ये तो बहुत जरूरी है। प्रतिदिन एक आयरन फोलिक की एसिड की गोली नींबू, हाँ बिल्कुल नींबू पानी के साथ सोते समय खाएं। कैल्शियम की दो गोली कंटिन्यू रखें। रात में आठ घंटे की पर्याप्त नींद लें और दिन में दो घंटे आराम करें। प्रसव के लिए पूरी तैयारी करें। हाँ, इस टाइम पीरियड में बिल्कुल पहले से ही तैयार रहें। अस्पताल ले जाने वाले बैग थैले को सभी आवश्यक सामग्री के साथ तैयार करके रखें। प्रसव के बाद एक घंटे के अंदर शिशु को मां का दूध जो है वो अवश्य पिलाएं, अवश्य पिलाएं एक घंटे के अंदर। क्या ना करें, भारी वजन ना उठाएं एवं अधिक कार्य ना करें। जन्म के बाद शिशु को शहद, घुट्टी, शहद देखिएगा घुट्टी, हाँ, पानी, डिब्बे का दूध, गाय या बकरी का दूध ना पिलाएं बिल्कुल, क्योंकि इस समय सिर्फ और सिर्फ माँ का दूध है ना, बिल्कुल माँ का दूध ही क्या है बोलो, सर्वोत्तम आहार है। अब यहां पर देख लीजिएगा, हर महीने लिखना चाहिए। देखिए पहला दूसरा नौ तक है, वजन लिखो अपना, एक चार्ट बना लो, है ना, आयरन की कितनी गोलियां खाएं, कितनी कैल्शियम की खाएं और सारा बाकी आप पढ़ लीजिए। मुख्य खाद्य समूह आपके सामने दिए गए हैं, ठीक है ना, यस, थोड़ा बहुत बिल्कुल अपने आप से पढ़ लेंगे। यहां पर देख लीजिए बिल्कुल, जी हाँ, ठीक है जी, बिल्कुल बढ़िया। आगे देखेंगे अगला पेज, तो थर्टी फाइव नंबर है, ध्यान से देखिएगा। हाँ जी, अब देखिए बात करेंगे हम लोग सेकेंड ट्राइमेस्टर की, तो दूसरी तिमाही की गर्भवती को दी जाने वाली जानकारियां। तो दूसरी तिमाही में भ्रूण का विकास, देखिए चार महीना, पांच महीना और बोलो क्या है, बोलो छह महीना, चार पांच छह। तो स्वास्थ्य जांच की बात कर लेते हैं यहां पर हम लोग, ध्यान दीजिएगा। गर्भावस्था की दूसरी तिमाही में शिशु का विकास तेजी से होता है। गर्भवती महिला को इस तिमाही की शुरुआत में एक और प्रसव पूर्व जांच, है ना, स्वास्थ्य कर्मी या चिकित्सक से करा लेनी चाहिए। गर्भस्थ शिशु का हिलना डुलना, गर्भस्थ शिशु का हिलना डुलना दूसरी तिमाही से जो है आरंभ हो जाता है। यही तो क्वेश्चन बनते हैं बिल्कुल। अधिकतर महिलाओं को इसका अभ्यास सत्रह से बाईस सप्ताह में, है ना, सॉरी हाँ बाईस सप्ताह में होने लगता है, हफ्ता कह लो या फिर सप्ताह कह लो, ठीक है। हाँ, अब वजन की बात करेंगे तो दूसरी तिमाही में सामान्यतः जो कुल वजन है वो पाँच से छह किलोग्राम, यस, वजन वृद्धि जो है वो हो जाती है। गर्भवती महिला को हर महीने एक बार, यस, वजन आंगनवाड़ी केंद्र पर जाकर जरूर करवाना चाहिए और एमसीपी कार्ड में रिकॉर्ड करवाना चाहिए, क्योंकि इससे पता चलता है कि गर्भ में शिशु का विकास ठीक से हो रहा है या नहीं। यस, हाँ, वेट कराना बहुत जरूरी है क्योंकि इसी से बच्चे के बारे में जानकारी मिलती है किस प्रकार से बच्चा जो है ग्रो कर रहा है। आगे देखिए, हीमोग्लोबिन की बात करेंगे, ठीक है। हाँ देखिए दूसरी तरफ चित्र में लिखा है आयरन व कैल्शियम की गोली का सेवन। तो हीमोग्लोबिन देखिए क्या लिखा है, इस तिमाही में भी खून की जांच अवश्य करनी चाहिए। दूसरी तिमाही से सभी गर्भवती महिलाओं को प्रतिदिन आयरन की एक गोली एवं एनीमिया होने पर आयरन की दो गोलियां लेना आवश्यक है। एनीमिया की गंभीर अवस्था में चिकित्सीय प्रबंधन की आवश्यकता भी हो सकती है अगर ज्यादा दिक्कत है तो। कैल्शियम देखिए, तो कैल्शियम की इस तिमाही से गर्भवती महिला को कैल्शियम युक्त भोजन के साथ साथ कैल्शियम की दो गोली प्रतिदिन शुरू कर देनी चाहिए। दूसरी तिमाही में प्रतिदिन कैल्शियम की दो गोली, है ना, एक गोली नाश्ते या दोपहर के भोजन के बाद लेनी चाहिए, दूसरी गोली शाम या रात के भोजन के बाद। कैल्शियम की गोली को पानी के साथ खाना खाने के बाद लेना चाहिए, ये भी ध्यान रखिएगा। हाँ, कैल्शियम की गोली कैसे, पानी के साथ, ये नहीं पता चला दूध के साथ ले ली, है ना। हाँ, ये कंडीशंस ध्यान रखिएगा बिल्कुल। हाँ बिल्कुल। अब यहां देखिएगा लास्ट में लिखा है, ये पॉइंट भी थोड़ा सा देख लीजिए। गर्भावस्था के दौरान प्रत्येक माह वजन कराना एक आदर्श व्यवहार है, पर पूरे गर्भकाल के दौरान कम से कम चार बार वजन मापन कराना अनिवार्य है। यह सामान्यतः यह प्रसव पूर्व यह जांच के समय होता है। चलिए आगे देखिए, इसके बाद अगला पेज है, पेज नंबर है थर्टी सिक्स। तो देखिए डीवार्मिंग की बात करेंगे। इस तिमाही में एक बार पेट के कीड़े मारने वाली दवा 400 मिलीग्राम, कितनी है बोलो, 400 मिलीग्राम है, और है कौन, एल्बेंडाजोल की एक गोली खानी चाहिए। यह एनीमिया से क्या करती है बोलो, बचाव करती है। साथ में कीड़ों के कारण संभावित भोजन के अवशोषण अथवा पाचन यह संबंधित समस्याओं को भी से भी बचाती है। आगे देखिए, इसके बाद भोजन की बात करेंगे। इस तिमाही से भ्रूण का विकास तेजी से होता है, इसलिए गर्भवती महिला की भोजन की आवश्यकता जो है वो बढ़ जाती है। महिला को अपने भोजन में प्रोटीन एवं आयरन युक्त यस भोजन पदार्थ जैसे बाजरा, रागी, दालें, मेथी के पत्ते, पालक का साग, चौलाई पत्ते, काला चना, राजमा, सोयाबीन, किशमिश सम्मिलित करना चाहिए।
यदि गर्भवती महिला मांसाहारी भोजन का सेवन करती है तो उसे अपने भोजन में अंडा है, मछली है, है ना, एवं चिकन लीवर को सम्मिलित करना चाहिए। इस तिमाही में गर्भवती महिला को कम से कम तीन पूर्ण भोजन और दो बार पौष्टिक जो है नाश्ता जरूर लेते रहना चाहिए। आंगनवाड़ी केंद्र से प्राप्त पुष्टाहार को दैनिक भोजन में सम्मिलित करना आवश्यक है। गर्भावस्था के इस तिमाही में गर्भवती महिला को अपने भोजन में विटामिन सी युक्त, ध्यान रखिए, हाँ, विटामिन सी युक्त फलों जैसे आंवला है, संतरा है, अमरूद है, नींबू है एवं मौसमी भी शामिल करना चाहिए, क्योंकि ये आयरन के अवशोषण में क्या करती है बोलो, मदद करती है। दूसरी तिमाही में भोजन की हम लोग बात करेंगे तो देखिएगा सेकेंड ट्राइमेस्टर की हम लोग बात करेंगे तो इसमें क्या है, चार पाँच छः है ना, तीन महीने का होता है ना ये टाइम पीरियड, बिल्कुल दिन में कम से कम तीन बार जो है क्या करे भोजन और दो बार जो है पौष्टिक नाश्ता, ओवरऑल पांच हुआ, ठीक है। हाँ, तो ये देखिए भोजन, पौष्टिक नाश्ता, फिर भोजन, फिर पौष्टिक नाश्ता और उसके बाद बोलो क्या है भोजन। चलिए आगे देखेंगे इसके बाद बिल्कुल वीडियो में क्या है खास। तो देखिए गर्भवती महिला को दूसरी तिमाही में भी भारी कार्यों से परहेज करना चाहिए। दूसरी तिमाही में भी गर्भवती महिलाओं को दोपहर में भोजन के बाद कम से कम दो घंटे करें आराम और रात में कम से कम आठ घंटे क्या के लिए बोलो बढ़िया सी नींद ले। यह बच्चे के विकास और मां के वजन में सुधार के लिए महत्वपूर्ण है। भ्रूण के लिंग की जांच की बात करते हैं। भारत में कन्या भ्रूण हत्या और गिरते लिंगानुपात को रोकने के लिए पूर्व गर्भाधान और प्रसव पूर्व निदान तकनीक कौन सी बोलो, पीसीपीएनडीटी अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे एक कानून है, ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ चौरानवे। यहां से क्वेश्चन आता है, इस अधिनियम से प्रसव पूर्व लिंग निर्धारण पर प्रतिबंध लगा दिया गया। लिंग निर्धारण जो है वो एक अपराध है और इस अपराध में संलग्न अपराधी को तीन साल तक की कैद, कई साल की कैद है, तीन साल की कैद और दस हजार रुपए तक जुर्माना लगाया जा सकता है, ठीक है। हाँ बिल्कुल, यदि कोई परिवार यह जानना चाहता है तो उसे रोके। हाँ, अगर कोई जानना चाहता ना कि गर्भ में पल रहा जो बच्चा है, यस वो क्या है बोलो, लड़का है या लड़की, तो उसको क्या करना है बोलो, रोकना है बिल्कुल। अगर इसमें करते हैं आप उसकी मदद तो फिर आप समझ लीजिए बिल्कुल आपको किया जाएगा पनिश, ठीक है। चलिए तीसरी तिमाही की गर्भवती महिलाओं को दी जाने वाली जानकारियां। तीसरी तिमाही में भ्रूण का विकास, देखिए तीसरी तिमाही जो अवधि है वो क्या है बोलो, सात आठ नौ है ना, सात आठ नौ। स्वास्थ्य जांच की हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पर सबसे पहले तो गर्भावस्था के तीसरी तिमाही में कम से कम दो बार प्रसव पूर्व जांच करनी चाहिए। कई बार बोलो, दो बार, एक सातवीं और एक आठवें माह के मध्य तक तथा आखिरी नवें माह में, ठीक है।
वजन और एमसीपी कार्ड की बात करेंगे, इस तिमाही में भी गर्भवती महिला को हर महीने एक बार वजन जरूर करवाना चाहिए और एमसीपी कार्ड के पृष्ठ चार में गर्भावस्था के माह के सापेक्ष रिकॉर्ड करवाना चाहिए। नौवें माह के अंत के वजन को पहली तिमाही के वजन से तुलना करने पर पता चलता है कि गर्भावस्था के दौरान कुल कितनी वृद्धि हुई है। तीसरी तिमाही के दौरान सबसे अधिक देखिए, हाँ सबसे अधिक कितनी, साढ़े पाँच से छह किलोग्राम की वृद्धि होती है। और मासिक वजन वृद्धि अगर औसत लिया जाए तो औसत जो है वो डेढ़ से दो किलोग्राम होनी चाहिए। मासिक औसत है डेढ़ से दो किलोग्राम जो है हर माह, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल, शुरुआत में कम बढ़ता है, उसके बाद आयरन फॉलिक एसिड की बात करेंगे। आयरन फॉलिक एसिड यानी कि I F A, गर्भावस्था की तीसरी तिमाही में प्रतिदिन एक आयरन फॉलिक एसिड की गोली सादे पानी या नींबू पानी के साथ सोते समय लेनी चाहिए। दोनों पॉइंट याद रखना, या तो सादे पानी से ले लो या फिर नींबू पानी से ले लो। कब ले लो? सोते समय। दूध और चाय और कॉफी के साथ मत लेना। एनीमिक महिलाओं को, यानी कि जिनके अंदर, देखिए जिनके अंदर खून की कमी है, जिन महिलाओं में खून की कमी है, उन्हें जो है यस दो गोली जो है प्रतिदिन लेना क्या है बोलो, आवश्यक है। अरे बात करेंगे बिल्कुल कैल्शियम की, तो कैल्शियम को भी थोड़ा जान लेते हैं। गर्भवती महिलाओं को तीसरी तिमाही में भी प्रतिदिन कैल्शियम की दो गोली, एक गोली नाश्ता दोपहर के भोजन के बाद लेनी चाहिए और दूसरी शाम को रात के भोजन के बाद, ठीक है। हाँ, कैल्शियम की गोली को पानी के साथ लेना चाहिए। भोजन की बात करेंगे तो तीसरी तिमाही में शिशु का वजन और लंबाई तेजी से बढ़ता है। गर्भवती महिलाओं को कम से कम तीन बार यस पूरा भोजन लेना चाहिए और दो बार जो है पौष्टिक नाश्ता करना चाहिए, क्योंकि गर्भावस्था के अतिरिक्त ऊर्जा, यस गर्भावस्था के लिए जो अतिरिक्त ऊर्जा है ना, यस ऊर्जा और प्रोटीन की आवश्यकता होती है जिससे भ्रूण का विकास होता है। गर्भवती महिलाओं को थोड़े थोड़े अंतराल पर भोजन करना चाहिए, यानी कि थोड़े थोड़े समय में जो है थोड़ा थोड़ा कुछ ना कुछ उन्हें खाते रहना चाहिए। बिल्कुल हाँ, ये ध्यान रखिएगा, अपने भोजन में वो पांच तरह के खाद्य समूहों को अवश्य सम्मिलित है ना करें। यस, भोजन के अतिरिक्त देखिए हल्का पौष्टिक नाश्ता भी जरूर करना चाहिए। इस तिमाही में शिशु के मस्तिष्क का विकास काफी तेजी से होता है, अतः गर्भवती महिला को अपने भोजन के वसायुक्त भोजन पदार्थों जैसे देखिए मेवा, तिलहन को भी शामिल करना चाहिए। आंगनवाड़ी केंद्र से प्राप्त पुष्टाहार को भी दैनिक जीवन में क्या करना चाहिए बोलो, सम्मिलित करना चाहिए, ठीक है, हाँ सम्मिलित करना चाहिए।
आगे इसके बाद देखिएगा, बात करेंगे बिल्कुल। अगला पेज देखिए। हम्म देखिए, तीसरी तिमाही में भोजन। तो यहाँ पर देखिए क्या है, हाँ, दिन में कितनी बार बोलो? तीन बार। कितनी बार बोलो? तीन बार। ये पूरा फिगर देख लीजिए आप लोग, ठीक है। हाँ, पूरा फिगर आप लोग देख लीजिए। अब यहां पर देखिएगा, समझिएगा। हाँ जी, गर्भवती महिला को तीसरी तिमाही में भी सारी, है ना, बिल्कुल तीसरी तिमाही में भी भारी कार्यों से पूर्ण परहेज करना चाहिए। दोपहर में भोजन के बाद कम से कम दो घंटे आराम करना चाहिए और रात में कम से कम आठ घंटे की नींद लेनी चाहिए। कुछ हल्के व्यायाम करते रहना चाहिए, जैसे थोड़ा थोड़ा चलना, लंबी सांस लेना व छोड़ना आदि, या बच्चे के विकास और माँ के वजन में सुधार के लिए बहुत ही क्या है बोलो महत्वपूर्ण है। स्तनपान की बात करेंगे तो यहाँ पर देखिए स्तनपान की बात करने वाले हैं, ठीक है। हाँ, तीसरी तिमाही की गर्भवती महिला एवं उसके परिवार के अन्य सदस्यों को स्तनपान के महत्व तथा स्तनपान कराने की तकनीक के बारे में बताना बहुत आवश्यक होता है। इसके लिए सुलभ उपलब्ध वीडियो का भी प्रयोग किया जा सकता है। गर्भवती महिला एवं उसके परिवार के अन्य सदस्यों को शिशु के जन्म के तुरंत बाद स्तनपान से संबंधित तीन बातें जो है हमेशा याद रखनी चाहिए। स्तनपान देखिए यहाँ पर परामर्श की बात हो रही है, ठीक है। हाँ, तो देखिए क्या है, समझिएगा ध्यान से। माँ का पहला पीला है ना, माँ का पहला पीला गाढ़ा दूध, जिसे खीस क्या बोलते हैं बोलो, खीस या कोलेस्ट्रम कहते हैं। ध्यान रखिए, दोनों नाम ध्यान रखिएगा। शिशु के लिए पहला पूरा आहार होता है, इसे भूल से भी ना फेंके, ध्यान रखिएगा बिल्कुल ये फर्स्ट इम्यूनाइजेशन होता है, ध्यान रखिएगा पहला प्राथमिक टीकाकरण होता है, बहुत बिल्कुल, हाँ बिल्कुल ध्यान रखिएगा। शिशु के जन्म के एक घंटे के अंदर उसे अपना स्तनपान जरूर कराएं, क्योंकि यह शिशु के लिए सुरक्षा कवच का काम करता है। अब देखिए सुरक्षा कवच का काम करेगा तो इसका मतलब ये समझ लीजिए बिल्कुल इम्यूनाइजेशन है ना, टीकाकरण ही तो हो गया। इसे शिशु के लिए प्राकृतिक, हाँ देखिए बिल्कुल जो मैंने बोला था, इसे शिशु के लिए पहला प्राकृतिक नेचुरल है ना टीकाकरण भी माना जाता है, जो शिशु की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में मदद करता है। दूध पिलाने की बोतल या फिर कोई फार्मूला फीड शिशु को नहीं देना चाहिए। यदि प्रसव ऑपरेशन द्वारा भी होता है तो स्तनपान घर वालों के सहयोग से जरूर कराएं, हाँ जरूर कराना है बिल्कुल। नवजात शिशु को ध्यान रखिए माँ के दूध और खीस अर्थात कोलेस्ट्रम के अलावा ना ही कुछ चखाएं और ना ही कुछ चटाएं, जैसे शहद है, जन्म गुट्टी है या अन्य तरल पदार्थ। यहाँ तक कि पानी भी जो है वो नहीं देना है, पानी भी नहीं देना है बिल्कुल। चलिए आगे देखिए, इसके बाद पेज नंबर है थर्टी नाइन, तो थर्टी नाइन की बात करेंगे। हाँ जी बिल्कुल, अब यहाँ पर देखिए परिवार नियोजन की बात हो रही है, परिवार नियोजन। तीसरी तिमाही की गर्भवती महिला एवं उसके परिवार के अन्य सदस्यों को परिवार नियोजन के महत्व के बारे में बताना बहुत आवश्यक होता है। पर्याप्त अंतराल के बिना बार बार गर्भधारण करने से अपरिपक्व शिशु का जन्म, है ना, हाँ बिल्कुल, कम वजन वाले शिशु का जन्म, गर्भपात या मृत शिशु की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। इसीलिए दो बच्चों के बीच में कम से कम तीन वर्षों का अंतराल रखना जो है वो आवश्यक है। छोटा परिवार बच्चों को उनकी बुनियादी जरूरतों जैसे भोजन, आश्रय, शिक्षा और बेहतर भविष्य देने में आर्थिक रूप से सक्षम होता है। इसीलिए छोटे परिवार के बारे में हर किसी को सोचना चाहिए। सरकार द्वारा उपलब्ध कराए गए परिवार नियोजन के विकल्पों, अब देखिए जैसे पुरुषों के लिए, हाँ पुरुषों के लिए कौन है, तो यहाँ पर ध्यान देखिएगा, पुरुषों के लिए है नसबंदी, ठीक है, हाँ। महिलाओं के लिए देखिए पुरुष नसबंदी, महिला नसबंदी, ये क्या है बोलो, ये परिवार नियोजन के विकल्प हैं। पुरुष नसबंदी है, महिला नसबंदी है, कॉपर्टी है, आपातकालीन गर्भ निरोधक गोलियां हैं और कंडोम, है ना, यस, इनके बारे में जो है जानकारी देना चाहिए। परिवार नियोजन के उपाय देखिए चित्रों के माध्यम से आप लोग देख लेंगे यहाँ पर, हाँ चित्रों के माध्यम से। तो देखिएगा सबसे पहले गर्भ निरोधक क्या है बोलो, ये इंजेक्शन है, यस, ये कंडोम है, और यहाँ पर देखिए क्या है, गर्भ निरोधक गोलियां। साथ ही देखिए बिल्कुल यहाँ पर फीमेल कंडोम और पुरुष नसबंदी की बात कर रहे हैं, साथ ही देखिएगा महिला नसबंदी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे इसके बाद, हाँ जी बिल्कुल, संस्थागत प्रसव व संबंधित तैयारी। तो देखिए क्या लिखा है, तीसरी तिमाही में गर्भवती महिला गर्भकाल की अंतिम अवस्था में होती है, इसीलिए गर्भवती महिला को सुरक्षित एवं संस्थागत प्रसव के लिए तैयार रहना चाहिए। प्रसव के दौरान सही समय पर सही चिकित्सा एवं सही देखभाल मिलना और, और क्या बोलो, माँ और बच्चे दोनों के लिए आवश्यक है। इसलिए महिलाओं को अपना प्रसव अस्पताल में करवाना चाहिए। देखिए अस्पताल में जो प्रसव है वही सुरक्षित प्रसव है, है ना। घर में करेंगे बिल्कुल हाँ, कंडीशंस जो है वो दिक्कत वाली हो सकती हैं। गर्भवती महिला को सहयोग देने के लिए उसके पति या घर के अन्य सदस्यों को उसके साथ रहना बहुत आवश्यक है। गर्भवती महिलाएं उनके पति या अन्य सदस्यों को नीचे दिए गए बिंदुओं पर विचार, है ना, विमर्श करके तैयारी करनी चाहिए। ये पॉइंट भी ध्यान रखिएगा। हर एक मेरी देखिए पूरी सभी बातों को आप अच्छे से समझेंगे ना तो ओवरऑल सब कुछ समझ में आएगा। आकस्मिक परिस्थिति जैसे इमरजेंसी के लिए वाहन की व्यवस्था करके रखनी चाहिए। समझ में आ रहा है कि नहीं? बिल्कुल हाँ। अगर कोई दिक्कत है तो फिर क्या आप तुरंत वाहन ढूंढने जाओगे? नहीं, इमरजेंसी के लिए पहले से ही आपको वाहन की व्यवस्था रखनी है। एम्बुलेंस का नंबर पता करके रखना चाहिए, बिल्कुल कि एम्बुलेंस का नंबर क्या है, ताकि एकदम से जरूरत पड़ने पर उसे बुलाया जा सके। पता चला आपको नंबर ही नहीं मालूम है, ठीक है ना। किस अस्पताल में प्रसव कराना है इसका निर्णय पूर्व से, यस, पहले से ही निश्चित कर ले कि जो हाँ बिल्कुल जो प्रसव कराना है वो कहाँ पर कराना है, किस अस्पताल में। आगे एक सहयोगी का चयन करके रखना चाहिए जो उसके साथ प्रसव के लिए जाएंगे और जरूरत पड़ने पर उसके साथ अस्पताल में भी रहेंगे। एक झोला तैयार कर कर रखना चाहिए जिसमें आवश्यक सामान, आवश्यक सामान क्या देखिए, जैसे माँ है ना के लिए साफ ढीले कपड़े, सैनिटरी नैपकिन, नवजात के लिए जो है साफ सूती धुले कपड़े, आधार कार्ड है, है ना, एमसीपी कार्ड है, स्वास्थ्य बीमा कार्ड है, मास्क है, सैनिटाइजर है, मौसम के अनुसार कपड़े जैसे जाड़े में यदि प्रसव हो रहा है तो कंबल, ठीक है। हाँ, चूंकि आशा अधिकतर केस में गर्भवती महिला को प्रसव के लिए लेकर जाती है, इसलिए आशा के साथ जो है यस परिवार को संपर्क में रहना चाहिए। आगे देखिए इसके बाद, हाँ ध्यान दीजिएगा बिल्कुल। देखिए हाँ क्लास तो बड़ी है, थोड़ा सा समय जरूर लगेगा, इसीलिए मैंने बोला था वीडियो को आप पूरा जरूर देखना, चार से पांच बार में देखना कोई भी दिक्कत नहीं है, चार से पांच बार में देखना कोई दिक्कत नहीं, वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। लिखा है अतिरिक्त सेवाओं पर परामर्श, गर्भवती महिला को नवजात शिशु को नहलाने से संबंधित जानकारी पूर्व से होनी चाहिए। शिशु को सात दिन के बाद ही नहलाना चाहिए, ये पॉइंट नोट कर लेना, शिशु को सात दिन के बाद ही नहलाना चाहिए। यस, शिशु के कुछ दिन तक गर्म और गीले कपड़ों से पोंछकर तत्काल सूखे कपड़े से पोंछ देना अच्छा रहता है, क्योंकि नहलाने से उसे गीला छोड़ने या खुला छोड़ने से ठंड लग सकती है और वो बीमार पड़ सकता है। नवजात का, हाँ नवजात शिशु का टीकाकरण है ना, गर्भवती महिला के पति या घर के अन्य सदस्यों को मालूम होना चाहिए कि अस्पताल में जन्म के समय शिशु को तीन टीके लगाए जाते हैं। एक आपका ओपीवी का जीरो डोज हो गया, एक बीसीजी हो गया और एक हो गया के हेपेटाइटिस बी। नवजात शिशु के वजन की बात करेंगे तो गर्भवती महिला के पति या घर है ना के अन्य सदस्यों को पता होना चाहिए कि प्रसव के तुरंत बाद शिशु का वजन मापना आवश्यक है, जिससे कि पता चल सके कि शिशु का वजन जो है यह सामान्य है अथवा वो वजन कम है, यानी कि कम वजन का है। आगे देखिए गर्भावस्था के दौरान सावधानियों की बात करेंगे तो सावधानी देखो, गर्भावस्था के दौरान गर्भवती महिला को कुछ सावधानियों का ध्यान रखने की जरूरत होती है। यदि गर्भवती महिला इन सावधानियों का ध्यान नहीं रखती तो उसका प्रभाव उसके स्वास्थ्य के साथ साथ उसके गर्भ में पल रहे बच्चे पर भी पड़ता है। इसलिए गर्भवती महिलाओं को नीचे दी गई बातों का ध्यान रखना चाहिए। देखिएगा, गर्भवती जो महिलाएं है ना को काफी जो है कॉफी चाय है ना कम पीनी चाहिए। नशे और तंबाकू का सेवन जो है वो बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये शिशु के विकास पर बुरा प्रभाव डालते हैं।
भारी काम नहीं करें, जैसे कपड़े धोना, पानी भरना, भारी वजन उठाना, बच्चे बच्चे है ना, बड़े बच्चे को उठाना, या लंबे समय के लिए खड़ा होना आदि। इससे गर्भपात, अपरिपक्व प्रसव, जन्म के समय कम वजन का बच्चा, सूजन, चोट, दुर्घटना का खतरा बढ़ सकता है। डॉक्टर की सलाह के बिना कोई दवाई ना खाएं, क्योंकि गर्भपात एवं अन्य जटिलता की संभावना हो सकती है। आयरन फोलिक एसिड की गोली को कैल्शियम की गोली के साथ नहीं लेना चाहिए। एग्जाम में ये भी आ सकता है ना, क्या इन दोनों को गोलियों को साथ साथ लेना चाहिए? नहीं लेना चाहिए, क्योंकि कैल्शियम जो है, है ना, आयरन के अवशोषण को क्या करता है बोलो, कम कर देता है। दोनों गोलियों में कितने घंटे का अंतराल होना चाहिए? तो दो घंटे का अंतराल होना चाहिए। ये पॉइंट भी ध्यान रखिएगा। आगे देखिए, गर्भावस्था के दौरान कोविड टीकाकरण की बात कर लेंगे। वर्तमान में गर्भवती महिलाओं को कोविड वैक्सीन लगवाने, है ना, बिल्कुल की सलाह दी जा रही है। यदि गर्भवती महिला में कोविड संक्रमण नहीं है तो वैक्सीन गर्भावस्था के दौरान कभी भी लगवाई जा सकती है। यदि किसी गर्भवती महिला को गर्भावस्था के दौरान कोविड हो जाता है तो उसे वैक्सीन प्रसव के बाद लगवा लेना चाहिए। अन्य वैक्सीन की तरह इस वैक्सीन से भी हल्का बुखार, इंजेक्शन वाली जगह पर दर्द या एक से तीन दिनों तक अस्वस्थ महसूस करने जैसे मामूली दुष्प्रभाव हो सकते हैं। घबराने की आवश्यकता नहीं है। हाँ बिल्कुल, हल्का बुखार ही छोड़ो, कुछ लोगों के बिल्कुल देखिएगा बहुत तेज बुखार भी आता है, ठीक है, हाँ बिल्कुल बहुत तेज भी, तो बिल्कुल घबराने की कोई बात नहीं है बिल्कुल। हाँ पैरावारासिटामॉल, हाँ दवाइयाँ होती है, थोड़ा सा ले लो, बिल्कुल रहा। चलिए आगे देखिए, इसके बाद गर्भावस्था के दौरान सूक्ष्म पोषक तत्वों के सेवन से संबंधित आवश्यक जानकारी। तो देखिए, पहली तिमाही में फोलिक एसिड, यस, गोली का सेवन करें। तो यहां पर देखिए लिखा है फोलिक एसिड की गोलियों का नियमित सेवन। फोलिक एसिड बच्चे के मस्तिष्क और मेरुदंड से जुड़े जन्म दोषों के खतरे को कम करने में मददगार होता है। गर्भ का पता चलते ही गर्भवती, यस, हर गर्भवती को एक फोलिक एसिड 400 माइक्रोग्राम की गोली प्रतिदिन लेना आरंभ कर देना चाहिए। पूरी पहली तिमाही में इस गोली का सेवन करना आवश्यक है। ध्यान रखिएगा, बिल्कुल 400 माइक्रोग्राम है, ठीक है, हाँ माइक्रोग्राम एमजी। चलिए आगे, हाँ माइक्रोग्राम है, ठीक है, हाँ मिलीग्राम नहीं माइक्रो। चलिए आगे, I F A iron folic acid की गोलियों का नियमित सेवन। तो देखिए प्रदेश में एनीमिया, एनीमिया का मतलब रक्ताल्पता, अर्थात क्या बोलो खून की कमी, सब एक ही बात है। एक प्रमुख जन स्वास्थ्य समस्या है या गर्भवती तथा धात्री महिलाओं के अतिरिक्त बच्चों, किशोर किशोरियों में भी पाई जाती है। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 2019 से 21 के आंकड़ों के अनुसार प्रदेश में हर, हाँ औसतन देखिएगा, हर दूसरी गर्भवती महिला जो है एनीमिया से ग्रसित है। एनीमिया माँ एवं शिशु के स्वास्थ्य एवं विकास पर प्रतिकूल प्रभाव डालता है। एनीमिया के कारण गर्भावस्था के दौरान परेशानियां, रक्तस्राव एवं कम वजन, ध्यान रखिएगा कम वजन, हाँ, के बच्चे की जन्म की संभावना बिल्कुल बढ़ जाती है। गर्भावस्था में एनीमिया एक गंभीर समस्या है, इसलिए समय से इसकी पहचान करना जो है वो बहुत आवश्यक है। ठीक है, हाँ, कुछ लक्षणों के आधार पर एनीमिया की पहचान की जा सकती है, जैसे देखिए चेहरा, नाखून, आंखों और ओंठों का रंग फीका पड़ने लगता है, कमजोरी है, चक्कर और थकान महसूस होना, महिलाओं को सांस लेने में बहुत परेशानी, एकाग्रता से कार्य करने में जो है कठिनाई होना। यस, एनीमिया के स्तर की जानकारी के लिए जो है खून की जांच है ना, यस, इसी माध्यम से होती है। आगे देखिए इसके बाद, हाँ ध्यान से समझिएगा बिल्कुल। गर्भावस्था में सामान्य अवस्था तब तक होती है जब खून में हीमोग्लोबिन की मात्रा ग्राम, हाँ, 11 ग्राम से अधिक होती है। यदि खून में हीमोग्लोबिन 11 ग्राम से कम है तो महिला को एनीमिया से ग्रसित है, तो महिला को एनीमिक कहा जाएगा। यदि हीमोग्लोबिन 7 ग्राम से कम हो तो यह गंभीर एनीमिया का सूचक है। ठीक है, हाँ बिल्कुल। आयरन की गोली का सेवन चित्र आप लोग देख लीजिए, आयरन की गोली भी देख लीजिए। ठीक है, आगे देखिए एनीमिया, ठीक है, हाँ हाँ जी बिल्कुल। एनीमिया से बचाव करने के लिए आवश्यक है कि आयरन युक्त भोजन के साथ साथ महिला स्वास्थ्य केंद्र से आईएफए की गोलियां अवश्य ले। आईएफए की गोली का सेवन गर्भावस्था में खून की कमी तथा अन्य जटिलताओं को कम करता है। गर्भ में पल रहे बच्चे की वृद्धि व विकास में भी सहायक है तथा प्रसव के दौरान और पश्चात रक्तस्राव के जोखिम को कम करता है। गर्भावस्था के चौथे माह की शुरुआत में आईएफए की एक गोली 60 मिलीग्राम एलिमेंटल आयरन और 500 माइक्रोग्राम फॉलिक एसिड प्रतिदिन लेनी चाहिए। आगे देखेंगे इसके बाद चित्र देखिए, सामने देख लीजिए, कैल्शियम की गोली है, है ना, नहीं लेना है यहाँ पे। हाँ, सादा नींबू पानी, ठीक है, हाँ, चाय और दूध, ये सब क्रॉस बने, इसका मतलब नहीं, ठीक है। हाँ, चौथे माह से प्रसव होने तक कुल 180 गोलियां खानी चाहिए, ये भी ध्यान रखिएगा। चौथे माह से लेकर एक, हाँ, प्रसव तो कितनी, 180। इसी प्रकार प्रसव पश्चात धात्री महिलाओं को भी यस बच्चे के 6 माह तक प्रतिदिन आईएफए की एक गोली यानी कुल 180 गोलियों का सेवन करना चाहिए। यहां से क्वेश्चन देखिए बन सकते हैं बिल्कुल। चीजों को देखिए ध्यान से सुनेंगे, ध्यान से समझेंगे तो हर एक चीज आसानी से कर पाएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं लगेगी। चलिए आगे बढ़ेंगे इसके बाद।
हाँ जी बिल्कुल बढ़िया। लिखा है यदि खून में हीमोग्लोबिन 11 ग्राम पर डेसीलीटर से ज्यादा है तो उसे प्रतिदिन एक ही गोली लेनी चाहिए। यदि खून में हीमोग्लोबिन 11 ग्राम पर डेसीलीटर से कम है तो गर्भवती महिला को प्रतिदिन दो आयरन की गोलियां, है ना, यस, दो आयरन फॉलिक एसिड की गोली खानी चाहिए। और यदि सात, यस, हीमोग्लोबिन जो है ना सात ग्राम से कम है तो नज़दीक के अस्पताल जाएं। कभी-कभी आयरन की गोली खाली पेट लेने से उल्टी, मिचली और चक्कर आते हैं। ऐसी स्थिति में आयरन की गोली खाना खाने के एक घंटे बाद लें। आईएफए की गोली सादे पानी या नींबू पानी के साथ लेनी चाहिए। नींबू जो है वो आयरन के अवशोषण में क्या करता है बोलो, मदद करता है। आईएफए की गोली खाने के एक घंटे बाद या, है ना, यस, एक घंटे पहले, है ना, खाना खाने के एक, सॉरी, हाँ, आईएफए की जो गोली है वो खाना नहीं, आईएफए की गोली खाने के एक घंटे पहले या बाद में, ठीक है, हाँ, जैसे आईएफए की आपने गोली ली तो उसके एक घंटे पहले या बाद में चाय और कॉफ़ी जो है बिल्कुल हाँ ना पिए। आईएफए की गोली दूध, चाय और कॉफ़ी के साथ जो है वो नहीं लेनी चाहिए। कैल्शियम की गोलियों का नियमित सेवन, सेवन की बात करेंगे तो देखिए क्या है, कैल्शियम की गोलियों का नियमित सेवन गर्भावस्था, प्रसव के दौरान व प्रसव पश्चात प्री एक्लम्पसिया, एक्लम्पसिया, रक्तचाप बढ़ना, आंखों में धुंधलापन या दौरे पड़ना, यस, आदि की जटिलता को कम करता है। कैल्शियम जन्म के समय कम वजन और समय से पहले जन्म के जोखिम को भी कम करता है। कैल्शियम बच्चे के दांत एवं हड्डियों के विकास के लिए भी आवश्यक है। गर्भावस्था के चौथे माह की शुरुआत से बच्चे के छह माह तक कैल्शियम की दो गोलियां 500 मिलीग्राम एलिमेंटल कैल्शियम व, है ना, 250 देखिएगा आईयू विटामिन डी थ्री प्रतिदिन खानी चाहिए। पहली गोली सुबह नाश्ते, दोपहर के भोजन के बाद और दूसरी गोली जो है वो शाम को रात के भोजन के साथ खानी चाहिए। इस गोली को कभी भी खाली पेट नहीं लेना चाहिए क्योंकि इससे पेट में जलन हो सकती है। कैल्शियम एवं आयरन की गोली को एक साथ नहीं लेना चाहिए, अन्यथा आयरन का अवशोषण नहीं होगा। आईएफए और कैल्शियम की गोली के सेवन में कम से कम दो घंटे का जो अंतर है वो जरूरी है। सुबह की धूप विटामिन डी का अच्छा स्रोत है। विटामिन डी थ्री कैल्शियम के अवशोषण में क्या करता है बोलो, मदद करता है। चित्र यहाँ पर देख लेंगे, गर्भावस्था के दौरान आयरन और कैल्शियम की गोलियों का सेवन आवश्यक बात है। तो सारे फिगर से समझेंगे तो देखिएगा बिल्कुल कैल्शियम की गोलियों का सेवन, पहली गोली सुबह नाश्ते के बाद, दूसरी गोली दोपहर के भोजन के बाद। अब देखिए कैल्शियम की दो गोली एक साथ ना लें, है ना, कैल्शियम और आयरन की गोली एक साथ ना लें, ठीक है।
अब ये देखिए, कैल्शियम की गोली भोजन के साथ ना लें। अब यहाँ पर देखिए ये पॉइंट पढ़ लीजिएगा, कैल्शियम शिशुओं की हड्डियों की वृद्धि एवं विकास में मदद करता है। कैल्शियम के सेवन से प्रसव के दौरान होने वाली जटिलताएं जैसे देखिए हाई ब्लड प्रेशर, हाँ सूजन है, दौरा पड़ना आदि का जोखिम कम होता है। कैल्शियम और आयरन की गोलियों के बीच में दो घंटे का अंतराल होना चाहिए। इधर साइड में चलेंगे तो इधर देख लीजिए क्या है, आयरन की गोलियों का सेवन एक गोली रात को सोते समय। अब देखिए कैल्शियम और आयरन की गोलियों को साथ में ना लें, आयरन की गोली चाय या दूध के साथ ना लें, आयरन की गोली सादा हाँ नींबू पानी के साथ लेना चाहिए, ठीक है। हाँ ये देखिए क्रॉस बना, इसका मतलब ये नहीं करना है, राइट टिक है इसका मतलब इसको करना है, ठीक है। चलो आगे, यहाँ पर देखिए क्या लिखा है नीले वाले में, आयरन की गोली का सेवन गर्भावस्था में खून की कमी अथवा अन्य जटिलताओं को कम करता है, गर्भ में पल रहे शिशु के दिमाग का विकास करता है, ठीक है, गर्भ में पल रहे शिशु के दिमाग का विकास करता है। आयरन की गोली से जी मिचलाना, उल्टी होना या महा यस हाँ मत मल काला होना आम बात है, ठीक है। हाँ अगर खून की कमी अधिक हो तो आयरन की दो गोली खानी चाहिए, पर दोनों गोली एक साथ ना खाएं, अलग अलग खाएं, ठीक है। चलिए अगले पेज पर चलेंगे, अगला पेज देखेंगे अब क्या है। हम्म जी बिल्कुल, हाँ बहुत जबरदस्त देखिए जानकारी आपके लिए है। गर्भावस्था के दौरान पाई जाने वाली जटिलताएं। तो गर्भावस्था या प्रसव के दौरान कभी भी खतरे के लक्षण उत्पन्न हो सकते हैं। इन लक्षणों की जानकारी होने से महिलाएं सचेत रह सकती हैं और महिला स्वास्थ्य केंद्र से ससमय चिकित्सीय सहायता प्राप्त कर सकती हैं। महिलाओं में पाए जाने वाले खतरे के लक्षण, देखिए महिला में पाए जाने वाले खतरे के लक्षण की बात करेंगे तो लक्षण क्या है देखिए समझिएगा। यौन से खून का बहना अथवा रक्त के थक्के निकलना दिक्कत वाली बात है। आंखें घूम जाना, चेहरे और हाथों में अकड़न होना, शरीर में ऐंठन आना और जोर से हिलना, मुट्ठी भिंच जाना, ठीक है। आगे इसके बाद देखिएगा सारे फिगर बिल्कुल देखिए, भ्रूण का हिलना डुलना जो है बंद हो जाना, पेट में तीव्र पीड़ा होना दिक्कत की बात है। छूने पर शरीर गर्म लगना, तापमान जो है वो 100 डिग्री, हाँ 100 डिग्री फ़ारेनहाइट यानी कि सैंतीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस से अधिक होना, ये सभी दिक्कत वाली बात है और इसमें तुरंत चिकित्सा की आवश्यकता होती है, ये ध्यान रखिए। सिर दर्द, तीव्र सिर दर्द के साथ आंखों के आगे धुंधलापन या हाँ धब्बे दिखाई देना, योनि से श्वेत प्रदर का स्राव होना, गुप्तांगों में खुजली होना। आगे इसके बाद देखिए हथेली के पीछे सूजन होना या फिर पैर में एड़ी के पास सूजन होना जिससे अंगुली से दबाने पर क्या होते हैं बोलो, गड्ढे पड़ जाते हैं। तो ये देखिए सब समझ गए होंगे। अब अगला पेज देखते हैं, तो अगला पेज ध्यान दीजिएगा बिल्कुल, हाँ जी बिल्कुल। चलिए देखिए यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है धात्री माताओं का पोषण व स्वास्थ्य देखभाल, तो इसकी बात करेंगे हम लोग। लिखा है पोषण की बात करेंगे पहले। स्तनपान कराने वाली महिलाओं को गर्भावस्था की तुलना में अधिक पोषण की आवश्यकता होती है। स्तनपान कराने वाली माताओं को प्रतिदिन सामान्यतः जो है वो 1660 कैलोरी के अतिरिक्त, है ना, 600 किलो, देखिए स्तनपान करा रहे हैं तो यहाँ पर 600 लिखा है, 500 होता है, 600 लिखा है, तो आप अकॉर्डिंग टू ऑप्शन चले जाना, ठीक है। हाँ, अधिक कैलोरी की आवश्यकता होती है। प्रसव के दौरान खोई ऊर्जा की प्राप्ति व दूध बनाने की प्रक्रिया के लिए अतिरिक्त कैलोरी की आवश्यकता होती है। माँ के दूध की गुणवत्ता माँ के आहार पर काफी हद तक निर्भर करती है, ठीक है। हाँ, स्तनपान कराने वाली माँ के लिए ये आवश्यक है कि वह विविध खाद्य पदार्थों से संतृप्त भोजन खाए, जिसमें माँ के दूध में पोषक तत्वों की आपूर्ति सतत बनी रहे। स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भूख भी थोड़े-थोड़े अंतराल पर लगती है, क्योंकि उन्हें अपने पोषण के साथ-साथ शिशु के पोषण पर भी ध्यान रखना है। इसीलिए स्तनपान कराने वाली माँ को बढ़ते बच्चे और खुद के पोषण की जरूरत को पूरा करने के लिए रोज तीन बार भोजन करे और तीन बार यहाँ पर नाश्ता, दो बार नाश्ता होगा, ठीक है, हाँ दो बार। चलिए आगे देखिए, तीन ही बार है यहाँ पर। धात्री की अच्छा बात हो रही है, धात्री में देखिएगा तीन ही तीन होगा, ठीक है, हाँ धात्री में तीन ही तीन, वैसे हाँ गर्भावस्था में तीन और दो। तो देखिए धात्री महिला का भोजन क्या लिखा है, दिन में कम से कम तीन बार भोजन के साथ साथ तीन बार क्या करें बोलो, पौष्टिक नाश्ता ले। चलिए अब देखिएगा यहाँ पर स्तनपान कराने वाली माताओं को अपने भोजन में पांच तरह के खाद्य समूहों को सम्मिलित करना चाहिए। जैसे प्रतिदिन देखिए कि आहार में विभिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थ, जैसे देखिए अनाज है, दालें, हरी पत्तेदार सब्जियां हैं जैसे पालक है, मेथी है, चौलाई है, सरसों आदि, है ना। पीले नारंगी फल जैसे आम, पका पपीता व दूध, दूध युक्त पदार्थ, दूसरी सब्जियां जैसे चुकंदर, गाजर, तेल एवं मेवे सम्मिलित किए जा सकते हैं। यदि परिवार में मांसाहारी भोजन का सेवन किया जाता है, ठीक है, हाँ सेवन किया जाता है तो अंडे, मछली और मांस को भी शामिल करें। साथ साथ महिलाओं को प्रतिदिन आठ से दस गिलास पानी भी, है ना, हाँ आठ से दस गिलास पानी भी पीना आवश्यक है। धात्री महिला को आंगनवाड़ी केंद्र से प्राप्त पोषाहार, ठीक है ना, का प्रतिदिन निर्धारित मात्रा में सेवन करना चाहिए। अब थोड़ा सा यहाँ पर देखिए एनीमिया की बात करेंगे, ठीक है, एनीमिया की, तो एनीमिया देख लीजिएगा।
बच्चे के जन्म के बाद खून की कमी के कारण माताओं को थकान, व्यवहार में बदलाव और अन्य लक्षणों का अनुभव हो सकता है। यदि बच्चे के जन्म के तुरंत बाद मां के, ठीक है, हाँ, मां में खून की कमी को दूर नहीं किया जाता तो प्रसव पश्चात जटिलताएं होने की संभावनाएं होती है। इसीलिए प्रसव के बाद छः महीने तक, ध्यान रखना, छः महीने तक धात्री महिलाओं को प्रतिदिन आयरन की एक गोली 60 मिलीग्राम एलिमेंटल आयरन और 500 माइक्रोग्राम फोलिक एसिड लेनी चाहिए। कैल्शियम, प्रसव के बाद छः महीने तक कैल्शियम की गोलियां दिन में दो बार ली जानी चाहिए। कैल्शियम की एक गोली सुबह, है ना, दोपहर के भोजन के साथ और दूसरी जो गोली है वो शाम, है ना, रात के भोजन के साथ लेनी चाहिए। आगे देखिए, इसके बाद अगला देखेंगे। हाँ, ये पॉइंट देखिए, नोट कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा ध्यान से, पढ़ना बहुत जरूरी है। देखिएगा, रटना कुछ नहीं, इसको समझने की आवश्यकता है। मुझे लगता है मेरी बात आप लोग सुनोगे ना, पर्याप्त होगा। स्तनपान और केवल स्तनपान, ठीक है, हाँ, गर्भावस्था के तीसरी तिमाही से तथा प्रसवोपरांत भी स्तनपान प्रोत्साहन पर ध्यान देना अति महत्वपूर्ण है, अत्यंत महत्वपूर्ण है। धात्री माता एवं परिवार को समय समय पर इसके विषय में बताते रहना चाहिए। स्तनपान नवजात शिशु के पोषण का सर्वोत्तम स्रोत है, ठीक है ना। यह उन पोषक तत्वों से भरपूर होता है जिनकी नवजात को आवश्यकता है। माँ के दूध में एंटीबॉडी भी होती है, ठीक है, हाँ, माँ के दूध में क्या होती है बोलो, एंटीबॉडी, यस, एंटीबॉडी अर्थात रोग प्रतिरोधक क्षमता, और ये बच्चे में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मदद करता है। माँ का दूध शिशु को, ठीक है ना, बिल्कुल बढ़ने में सहायता करता है। यदि माँ कोविड से ग्रसित हो तो भी उसको स्तनपान कराते रहना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है। दिन और रात, है ना, दोनों समय स्तनपान कैसे, देखिए ये पोजीशन भी आपको दी गई है, दिन और रात, आप देख लीजिए, ठीक है, हाँ बिल्कुल फिगर के साथ, इधर दिन उधर रात, कैसे किस प्रकार देखिएगा, बिल्कुल बच्चे को दूध पिलाना जो है वो सही होता है, पोजीशन की भी बात होती है, ठीक है, हाँ बिल्कुल। चलिए, बच्चों को थोड़ा सा उठाकर ही दूध पिलाना चाहिए, लिटाकर बिल्कुल नहीं, नहीं तो इससे कानों में भी समस्या हो जाती है बच्चों के। माँ के दूध में वो सारे पोषक तत्व हैं जिनकी शिशु को छः माह तक आवश्यकता होती है। इसीलिए यह अत्यंत महत्वपूर्ण है कि पहले छः महीनों में शिशु को सिर्फ माँ का दूध दिया जाए। जब भी शिशु चाहे दिन और रात दोनों समय अपना दूध पिलाना चाहिए। माँ जितना अधिक दूध पिएगी दूध उतना अधिक बनेगा, है ना। शिशु को पानी भी नहीं देना चाहिए, यहाँ तक कि गर्मी के मौसम में भी नहीं, क्योंकि माँ के दूध में प्रचुर मात्रा में पानी उपलब्ध होता है और शिशु की प्यास बुझाने में सक्षम होता है। यदि शिशु का वजन ठीक बढ़ रहा है, दिन में करीब छः से सात बार पेशाब करता है और आराम से सोता है, तो निश्चित रूप से शिशु को पर्याप्त दूध मिल रहा है, ठीक है। हाँ देखिए, छः से सात बार क्या करे बोलो, पेशाब करे, ठीक है ना, यस।
केवल स्तनपान से अभिप्राय, छह माह तक केवल माँ का दूध, पानी भी नहीं। यहाँ है ना, यह याद रखना है कि यदि छह माह की अवधि में बच्चा बीमार पड़ता है तो उसे दवाइयाँ, सिरप या फिर ओआरएस का घोल देना पड़े तो भी यह केवल स्तनपान की परिभाषा में आएगा। स्तनपान में कई बार व्यवधान परिवार के सदस्यों के कारण पड़ता है। परिवार के अन्य सदस्य जैसे पिता, दादा या दादी को भी माँ, है ना, यस, को स्तनपान के लिए प्रोत्साहित और सहयोग करना चाहिए। यदि, है ना, शिशु यदि बीमार है तो उसे चिकित्सक को दिखाना चाहिए और चिकित्सकीय, है ना, बिल्कुल सलाह पर ही शिशु को दवा और विटामिन दिया जाना चाहिए। आगे देखिए, इसके बाद 46 पेज नंबर है। तो देखिए 46 नंबर क्या है, हाँ ध्यान से समझेंगे। लिखा है स्तनपान के लाभ। तो लाभ की बात कर लेते हैं। जन्म के आरंभिक दो से तीन दिनों तक निकलने वाले दूध को कोलेस्ट्रम कहते हैं। यस, ये गाढ़ा होता है, अधिक वसा होने के कारण इसका रंग जो है वो पीला होता है। यह बूंद बूंद निकलता है, परंतु यह शिशु के लिए पर्याप्त होता है। पहले दो तीन दिनों तक माँ जितना स्तनों से लगाएगी उतनी जल्दी स्तनों में परिपक्व दूध बनेगा। शिशु को, शिशु को लाभ और देखिएगा माताओं को लाभ। तो पहले शिशु का लाभ देख लेते हैं। कोलेस्ट्रम यानी कि खीस मिलने से प्रथम मल त्यागने में मदद मिलती है। माँ का दूध पीने वाले बच्चे को मानसिक विकास स्तनपान न करने वाले बच्चे की अपेक्षा अधिक होता है। माँ के दूध में पोषक तत्व उचित मात्रा में होते हैं जो शिशु को स्वस्थ और बुद्धिमान बनाए, यस, बुद्धिमान बनाने में सहायक होते हैं। माँ का दूध जो है वो आसानी से पच जाता है और कब्ज की शिकायत नहीं रहती। रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाते हुए संक्रमणों से बचाता है, विशेषकर दस्त एवं निमोनिया से। आगे देखिए, हाँ, यह सही तापमान का होता है और शिशु को आवश्यकता होने पर हर समय तैयार मिलता है। यह शिशु को सांस संबंधित समस्याओं, दमा की बीमारी, एलर्जी और त्वचा से संबंधित समस्याओं से बचाता है। शिशु की भावनात्मक आवश्यकताओं को पूरा करता है तथा मां एवं शिशु के बीच प्यार भरे रिश्ते के विकास को बढ़ावा देता है। शिशु की, हाँ, शिशु की पानी की आवश्यकताओं को भी क्या करता है बोलो, पूरी करता है। अब यहाँ पर देखिए माँ को लाभ कौन से होते हैं। माँ के गर्भाशय को संकुचित कर पूर्व आकार में लाने में सहायता करता है, रक्तस्राव भी रोकता है। स्तनपान माँ को अंडाशय, गर्भाशय और स्तन कैंसर के खतरे से बचाता है। ठीक है, हाँ, जन्म के तुरंत बाद और अधिक बार अपना दूध पिलाने से स्तनों में भारीपन, है ना, स्तनों में दूध का अधिक भर जाना आदि की समस्या नहीं रहती। माँ शिशु को तुरंत और सही तापमान का दूध पिला सकती है, उसे कोई पूर्व तैयारी नहीं करनी पड़ती। पूर्ण स्तनपान करने वाली, है ना, कराने वाली माताएं अपने शिशु के पालन पोषण और उनके व्यवहार के बारे में अधिक तालमेल बिठाने में सक्षम और काबिल हो जाती हैं। दूध बनने की प्रक्रिया स्तनपान कराने पर निर्भर है। जितना महिलाएं स्तनपान कराएंगी उतना दूध बनेगा, वह उतना ही शिशु व माँ संतुष्ट होंगे। ये माँ के शरीर को सुडौल बनाने में मदद करता है, दोबारा गर्भधारण में देरी करने में मदद करता है। ठीक है, हाँ चलिए आगे। लैक्टेशनल एमेनोरिया, माँ सहज, निश्चिंत तथा अधिक प्रसन्न रहती है। परिवार समाज को लाभ की बात करेंगे तो यहाँ पर देखिएगा, बिल्कुल इसकी बात करते हैं तो क्या होगा, हाँ देखिएगा, बच्चे के बेहतर विकास में सहायक, परिवार की आर्थिक स्थिति को मदद मिलती है क्योंकि दवाइयाँ, बोतल, निप्पल, दूध, पानी, ईंधन आदि पर व्यर्थ के खर्च से बचाव होता है। शिशु मृत्यु दर में इससे कमी भी आती है। लैक्टेशनल एमेनोरिया परिवार नियोजन का प्राकृतिक तरीका है जिसमें छः महीने तक शिशु को केवल माँ का दूध, है ना, पिलाने से गर्भधारण की संभावनाएं जो है वो कम होती हैं। स्तनपान से शिशु एवं स्तनपान कराने वाली माताओं को भी क्या होता है बोलो, लाभ मिलता है। आगे देखिएगा, पेज नंबर है 47, तो 47 नंबर देखेंगे। हाँ देखिए, परिपक्व मिल्क, फोर मिल्क और हाइंड मिल्क, सारे समझ लीजिएगा। हाइंड मिल्क ये क्वेश्चन शायद आया था, ठीक है, हाँ एग्जाम में यहीं से आता है, फिर देखिएगा पूरा नहीं देखेंगे तो फिर दिक्कत वाली बात। प्रसव के सात से दस दिन बाद स्तनपान कराने वाली महिला के स्तन में परिपक्व दूध उपलब्ध होता है और तब तक मौजूद रहता है जब तक शिशु दूध पीना नहीं छोड़ दे। परिपक्व दूध के दो भाग होते हैं, दो भाग कितने, एक होता है फोर मिल्क यानी कि पतला और दूसरा होता है हाइंड मिल्क यानी कि गाढ़ा। तो पहला देखिए, जब शिशु स्तनपान करता है तो यह पहले निकलता है और पतला होता है। इस दूध में बड़ी मात्रा में प्रोटीन, लैक्टोज, पानी व अन्य पोषक तत्व होते हैं और कैलोरी जो है यहाँ पर कम होती है। हाइंड मिल्क की बात करेंगे तो ये बाद में निकलता है, इसमें वसा की मात्रा अधिक होती है और यह गाढ़ा होता है। यह शिशु को बढ़ने के लिए ऊर्जा प्रदान करता है और मस्तिष्क के, हाँ बिल्कुल, विकास में भी मदद करता है। आगे देखिए, इसके बाद स्तनपान के दौरान फोर मिल्क पहले पाँच से सात मिनट तक निकलता है और जो हाइंड मिल्क है उसके बाद आता है। इसीलिए यदि माँ पाँच से सात मिनट के पहले ही शिशु को दूसरे स्तन से दूध पिलाने लगेगी तो शिशु हाइंड मिल्क से वंचित रह जाएगा। ठीक है, हाँ बिल्कुल वंचित रह जाएगा। ऐसे में उसके विकास पर असर होगा। इसीलिए एक स्तन को खाली करते ही, है ना, बिल्कुल खाली करके ही दूसरे स्तन से दूध पिलाना चाहिए। एक बार स्तनपान पूर्ण करने की प्रक्रिया में सामान्यतः 20 से 25 मिनट लगते हैं। ये टाइम पीरियड ध्यान रखिएगा, 20 से 25। ठीक है, आगे स्तनपान कराने वाली महिला यदि हाँ पहली बार बाएं स्तन से दूध पिलाती है तो अगली बार जो है पहले दाएं स्तन से दूध पिलाना चाहिए। इससे बारी बारी दोनों स्तन खाली हो जाएंगे व स्तनों में अधिक दूध जमा भी नहीं होगा। आगे देखिए इसके बाद क्या है, ऊपरी दूध जिसे बोलते हैं क्या, फार्मूला मिल्क पाउडर पिलाने से नुकसान। तो नुकसान की बात करेंगे तो नुकसान देखिएगा क्या है, माँ के दूध है ना का कोई विकल्प नहीं है। ध्यान रखिएगा, माँ के दूध का जो है बिल्कुल कोई भी विकल्प ही नहीं है। यस, गांव एवं शहरों में बच्चों को बोतल से दूध पिलाना, डिब्बे का दूध, गाय का दूध पिलाना आम हो गया है, पर इसके कई नुकसान हैं। नुकसान क्या है देखिएगा, साफ सफाई के अभाव में बोतल से दूध पिलाने से बच्चे में संक्रमण की संभावना बढ़ जाती है, शिशु दस्त व अन्य संक्रमण से ग्रसित हो सकता है। जिन बच्चों को स्तनपान नहीं कराया जाता उनमें चिरकालिक बीमारियां जैसे देखिए मधुमेह, उच्च रक्तचाप एवं मोटापे के जोखिम बढ़ सकते हैं। फार्मूला दूध में एंटीबॉडी नहीं होता, माँ के दूध में एंटीबॉडी होता है, इसमें एंटीबॉडी नहीं होता, जो रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए आवश्यक है। शिशु दस्त व अन्य संक्रमण से ग्रसित हो सकता है। फार्मूला दूध बच्चे आसानी से नहीं पचा पाते, ठीक है, माँ का दूध आसानी से पच जाता है लेकिन ये आसानी से नहीं पचा पाते, इस पॉइंट को भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। शिशु को सही मात्रा में पोषक तत्व, प्रोटीन, फैट, विटामिन व मिनरल यस नहीं मिलते और वह संभवतः बौद्धिक कार्यों में भी शिथिल हो सकता है। गाय के अथवा अन्य जानवर के दूध में उपलब्ध प्रोटीन से बच्चों को श्वसन व पाचन तंत्र में एलर्जी हो सकती है। यदि बच्चे की माँ उसके साथ नहीं है या उसकी मृत्यु हो गई है तो माँ के दूध के विकल्प है ना देख सकते हैं, जैसे स्तनों से निकाला गया दूध है ना, यस, या गाय का दूध, ठीक है ना, हाँ गाय का दूध। चलिए अगला पेज देखेंगे, पेज नंबर है 48। तो 48 नंबर की बात करेंगे। 48 देखिए क्या है, बिल्कुल हाँ देखिए सफल स्तनपान की तकनीक, तकनीक की बात करेंगे, ध्यान से समझिएगा। तो यहां पर देखिए सफल स्तनपान की तकनीक की बात करेंगे, ठीक है। हाँ, पैदा होने के तुरंत बाद शिशु को तुरंत मां की छाती पर लगाना चाहिए। जब बच्चा पैदा होता है तो उसकी स्तनों को पकड़ने व पीने की शक्ति सबसे तीव्र होती है। इस समय शिशु को छाती से लगाने पर सफल स्तनपान की संभावना बहुत बढ़ जाती है। साथ में शिशु को गर्माहट भी मिलती है, ठीक है। हाँ, स्तनपान की अलग स्थितियां देखिए, स्थिति और जुड़ाव की बात करेंगे तो जुड़ाव देखिए, माँ को स्तनपान कराने का कौशल सीखना चाहिए जिससे शिशु को प्रभावशाली ढंग से दूध पिलाने में क्या है बोलो मदद मिलती है। अच्छे स्तनपान कौशल के अंतर्गत अपने शिशु को स्तन से लगाने, सही स्थित पोजिशनिंग है ना, यस, और दूध पीने के सही अटैचमेंट शामिल हैं। स्थित पोजीशन की बात करेंगे तो पोजीशन देखिएगा, हाँ, माँ अपने शिशु को बहुत ही आराम के साथ किसी भी स्थिति में स्तनपान करा सकती है। वो चाहे तो लेट कर, बैठ कर या खड़े होकर बच्चे को दूध पिला सकती है। यदि बच्चा सही तरीके से स्तन से दूध को पी रहा है तो वो पूरी तरह माँ का दूध प्राप्त कर सकता है। पोजीशंस की बात करेंगे तो यहाँ पर देखिएगा, हाँ ये देखिएगा जो पोजीशन है ये भी ध्यान रखिएगा। हाँ ये पोजीशन देखिए, सबसे पहले इसे क्या बोलते हैं बोलो क्रेडिल। ये देखिए क्या है बोलो क्रॉस क्रेडिल, इसको बोलते हैं फुटबॉल होल्ड और इसको बोलते हैं क्या साइड लाइन, है ना। हाँ ये ध्यान रखिएगा, बिल्कुल फिगर के माध्यम से ही देखिए इन चीज़ों को आसानी से समझा जा सकता है। सही स्थिति। अब देखिएगा आगे, इसके बाद देखेंगे माँ को बताएं कि बच्चे को स्तनपान कराने की अवस्था आरामदायक होनी चाहिए। यदि वो बैठकर पिलाना चाहती है तो आराम से अपनी पीठ को सहारा देते हुए बैठे, है ना। हाँ, तथा शिशु को कमर एवं निचले भाग से सहारा देकर पकड़े, अच्छे से पकड़े पूरी तरीके से, ठीक है ना। हाँ आगे, तथा शिशु को कमर एवं निचले भाग से सहारा देकर पकड़े। स्तनपान कराने से पहले माता को अपने हाथों को अच्छी तरीके से साबुन से धोना चाहिए, इस चीज को भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। हाँ, शिशु की सही स्थिति तो सीधा देखिएगा, शिशु का कान, कंधा एवं कूल्हा एक लाइन में हो, शिशु का शरीर माँ के शरीर की तरफ मुड़ा हो, शिशु के पूरे शरीर को सहारा मिले, पूरे शरीर को सहारा मिले, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में यहाँ से बना दिए जाते हैं। शिशु का शरीर माँ के शरीर से सटा हो, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये पोजीशन फिगर दिया गया है, ब्लेड बैक होल्ड। चलिए अगले पेज की तरफ बढ़ेंगे तो अगला पेज देखेंगे, 49 नंबर है। हाँ देखिएगा बिल्कुल, देखिए सही जुड़ाव की बात करते हैं, सही अटैचमेंट है ना, यहाँ से क्वेश्चन बन जाते हैं एग्जाम में। तो देखिए क्या है, लिखा है शिशु का मुख पूरी तरह कम से कम 120 डिग्री, है ना, खुला हो पूरी तरीके से। यस, शिशु के होंठ का निचला सिरा बाहर की ओर मुड़ा हो, शिशु की ठुड्डी और होंठ स्तन को अच्छे से, है ना, छू रहे हों, बिल्कुल स्तन का निचला काला हिस्सा, हाँ लोअर एरियोला जो है ना, यस, स्तन के, हाँ स्तन का निचला काला हिस्सा जो है ना, लोअर जिसे एरियोला बोलते हैं, शिशु के मुंह में अधिक से अधिक हो, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल, ये पोजीशन देख लीजिएगा, ये राइट पोजीशन है, ठीक है। अब इसके बाद देखिए खराब जुड़ाव भी आपके सामने है, किस प्रकार होता है, फिगर के माध्यम से बिल्कुल चीजें ज्यादा बेस्ट समझ में आती हैं। हम्म, चलिए जी आगे खराब स्थिति के जुड़ाव की बात करेंगे। लेचिंग, है ना, बिल्कुल एक ऐसा शब्द है जो सामान्यतः स्थिति व जुड़ाव दोनों के लिए प्रयोग किया जाता है। इसका प्रयोग यह जानने के लिए होता है कि बच्चा किस तरह से माँ के स्तनों को अपने मुंह से जकड़ता है और फिर दूध खींचता है। सही लैचिंग से बच्चों को फोर मिल्क व हाइंड मिल्क दोनों मिलेगा। बच्चा पूरी तरह से और पेट भरकर दूध पिएगा और माँ को किसी तरह से असहजता महसूस नहीं होती। खराब लैचिंग की स्थिति में बच्चे की भूख भी नहीं मिटेगी, वो रोएगा तथा निप्पल को कस कर पकड़ने का प्रयास करेगा, जिससे निप्पल में दर्द तथा क्षति जैसे घाव दरार पड़ सकते हैं। दूध न निकलने के कारण स्तनों में भराव हो सकता है, जिससे माँ को पीड़ा महसूस होगी। अंततः क्या है बोलो, परिवार, यस, माँ का दूध छोड़, है ना, फार्मूला दूध पर अधिक आश्रित हो सकता है। आगे देखिए इसके बाद, हाँ, स्तनपान कराने के चरण। तो चरणों की बात करेंगे। यहाँ पर देखिएगा, माँ दिन में आठ से दस गिलास पानी पिए, इससे दूध जो है वो अधिक बनेगा। रात में आवश्यक दूध पिलाए, क्योंकि दूध बनाने वाला हार्मोन इस समय अधिक सक्रिय होता है। यदि शिशु नींद में है तो उसे जगाए और उसके बाद ही स्तनपान कराएं। ठीक है, आगे देखिए इसके बाद स्तनपान शुरू करने से पूर्व एकांत में आरामदायक स्थिति में बैठ जाएं, स्तनों को खुला और ढीला छोड़ दें, शिशु को स्तन से सही स्थिति में लगाएं, जुड़ाव देखें। शिशु स्वयं ही दूध पीना आरंभ कर देगा। यदि लैचिंग प्रक्रिया अच्छी है तो शिशु गहरे गहरे घूंट पिएगा, बीच में यस कुछ क्षणों के लिए आराम करेगा, स्तनों को छोड़ेगा और फिर से दूध खींचना शुरू कर देगा। अगर बच्चे की लैचिंग प्रक्रिया अच्छी है तो माँ के दूध का प्रवाह नियमित रूप से होगा। एक स्तन खाली होने पर दूसरे स्तन से, है ना, स्तनपान पिलाएं। आगे शिशु को तब तक दूध पिलाएं जब तक वह स्तनों को स्वयं ही ना छोड़ दे। दूध पिलाने के बाद बिठाकर शिशु को थपकी देते हुए डकार दिलाना चाहिए। ध्यान रखिएगा, हाँ बिल्कुल, थपकी देते हुए क्या बोलो, डकार दिलाना आवश्यक होता है। ऐसा इसलिए करना है क्योंकि कई बार शिशु दूध पीते समय कुछ, है ना, हवा भी उसके मुंह के अंदर ले लेता है, जिससे पेट दबने पर बच्चा दूध उलटने की संभावना बढ़ जाती है बच्चे में। ठीक है, आगे देखिए, यदि बच्चे का वजन बढ़ रहा है, वह निश्चिंत सो रहा है, जागते समय सक्रिय और दिन में छह से सात बार पेशाब कर रहा है तो बच्चे को पर्याप्त मात्रा में मां का दूध प्राप्त हो रहा है। आगे देखिए इसके बाद, हाँ आगे देखिएगा, बिल्कुल। अब देखिए, सही तरीके से स्तनपान कराने का तरीका। हाथों को साबुन से अच्छी तरह धोएं, पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं, कंधों को आरामदायक स्थिति में रखें। ठीक है, आगे देखिए इसके बाद, हाँ, जिस स्तन से दूध पिलाने हो उस स्तन से दूसरी तरफ, हाँ, वाले हाथ से शिशु के सिर को पकड़े। बिल्कुल, हाथ के बगल के नीचे से ठीक, हाँ बिल्कुल, से शिशु की टांगों को पकड़े। आगे, माँ का अंगूठा शिशु के एक कान के पीछे की हड्डी पर होना चाहिए और माँ की अंगुलियां कान के पीछे की हड्डी पर होनी चाहिए। अब देखिए चित्रों से ही समझ में आता है, चित्रों से बिल्कुल नहीं तो यहाँ से क्वेश्चन अगर बना दिया जाए फिर दिक्कत वाली बात आती है। जिस स्तन से स्तनपान कराना हो उसी को नीचे से, है ना, अपने हाथ से यू आकार, यू आकार में पकड़ना चाहिए, U A B C D वाला यू, सही और गहरा जुड़ाव, है ना, के चिन्ह। आगे, यदि शिशु सही ढंग से स्तनपान कर रहा है तो शिशु के गाल गोल और भरे हुए दिखाई देंगे, गालों में कोई गड्ढा नहीं बनेगा। चलिए आगे देखेंगे अगला पेज इसके बाद। तो अगला देखिए क्या है, हाँ जी बिल्कुल, तो यहाँ पर देखिएगा ये महत्वपूर्ण है। दो सप्ताह, छह सप्ताह और तीन महीने की उम्र में बहुत तेजी से बढ़ता है। सही स्तनपान से यस वृद्धि निगरानी भी होती है। दिन में माँ को कई बार स्तनपान कराना चाहिए और हर बार स्तनपान लंबे समय का होना चाहिए। हाँ बिल्कुल। चलिए शिशु में भूख के संकेत की बात करेंगे। पहली और सबसे जरूरी ध्यान रखने वाली बात है शिशु के भूखे होने के संकेतों को पहचानना। यदि वह भूख के शुरुआती संकेतों को नहीं पहचानती तो शिशु बेचैन हो जाएगा और भूख के कारण रोना शुरू कर देगा। फिर वो माँ के स्तन से गहराई से नहीं जुड़ेगा, इससे माँ की चिंता बढ़ेगी। शुरुआती भूख के संकेतों में शिशु का अपने, है ना, अपने शरीर या सिर को एक तरफ से दूसरी ओर ले जाना, जमुहाई लेना, बिल्कुल अपना मुंह खोलना, लार टपकना, अपना हाथ अपने मुंह में रखना, ये सब लक्षण है। भूख के चरण देखिए इस प्रकार, है ना, ये फिगर से समझिए। बच्चे को अगर भूख लगी है ना तो बिल्कुल ऐसे देखिएगा, अंगड़ाई लेगा, अंगुली चूसेगा, है ना, बिल्कुल। आगे देखिए इसके बाद सिर को एक तरफ से दूसरी तरफ ले जाना और फिर ये रोना जो है ये लास्ट संकेत होता है, रोना आखिरी संकेत है, बिल्कुल। हाँ ऐसे ही क्वेश्चन बनते हैं। चलिए आगे देखिए इसके बाद, यस, अब देखिए हाथ से माँ का दूध निकालना। सभी माताओं को स्तन से दूध निकालने की प्रक्रिया की जानकारी होनी चाहिए। निम्न स्थितियों में माँ को स्तन से दूध निकाल कर, है ना, देने की आवश्यकता होती है। दूध से भरे स्तनों को सहारा देने के लिए या फिर स्तन की समस्या के कारण, है ना, हाँ, बीमार शिशु के लिए जो ठीक से स्तनपान नहीं कर पा रहा है, कम वजन वाला या कमजोर नवजात शिशु जो स्वयं स्तनपान करने में असमर्थ हो, माँ बीमार हो, कामकाजी माताओं के लिए। तो दिए गए चित्रों के माध्यम से आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री माँ को अच्छे तरीके से हाथ से दूध निकालने के तरीकों को समझा सकती है। देखिएगा, पहला नंबर एक तो यह है कि अपने हाथ साबुन व पानी से धोए और आराम देने वाली स्थिति में बैठ जाए, ठीक है। इसके बाद देखिए स्तनों से दूध निकालने का सही तरीका। हाँ बिल्कुल, देखिए अपने हाथ क्या करे बोलो, साबुन व पानी से धोए, ठीक है, एक। इसके बाद देखिए साफ बर्तन कप लेते हुए उसे स्तनों के बीच रखे। आगे इसके बाद देखिएगा स्तनों पर है ना हल्के हाथों से मालिश करे, ठीक है। फिर अगला देखिए बिल्कुल, हाँ अपने अंगूठे और अंगुली है ना पहली अंगुली को एक दूसरे के सामने ओरियोला के ठीक पास रखे। ओरियोला निप्पल के चारों ओर यस डार्क नरम घेरा होता है, ठीक है, हाँ डार्क, हाँ काला काला, यस। आगे अब छाती की तरफ और दबाएं, फिर दूध निकालने के लिए धीरे से दबाएं, ठीक है, हाँ बिल्कुल। और चरण जो पांचवा है, हाँ बिल्कुल क्या होगा बोलो, को विभिन्न आसनों में एरियोला के चारों ओर दोहराएं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए दूसरी तरफ इसको पढ़ लेते हैं, हाँ यस, तो यही पूरा दिया गया है, वहां पर फिगर के माध्यम से समझाया गया है। और यहाँ पर देखिएगा बिल्कुल, हाँ इसको भी पढ़ लीजिएगा। इधर वाला देखिए एक स्तन से तीन से पाँच मिनट है ना, फिर दूसरे स्तन से तीस, तीन से पाँच मिनट तक दूध जो है इसको निकालना चाहिए, ठीक है, हाँ बिल्कुल। चलिए अगले पेज की तरफ बढ़ेंगे। ये दूसरा पार्ट है, ध्यान रखिएगा। हम्म, बिल्कुल, तो देखिएगा यह दूध निकालने का सबसे आसान और सुरक्षित तरीका है। हाथ से निकाला हुआ दूध एक साफ बर्तन में छः से आठ घंटे तक, देखिएगा हाँ ये क्वेश्चन यहाँ से बनेगा, जैसे हाथ से जो दूध निकाला गया है बिल्कुल वो बाहर जो है बिल्कुल छः से आठ घंटे तक अगर आप एक साफ बर्तन में रख दोगे तो ठीक है, तथा फ्रिज में जो है इसे चौबीस घंटे तक रखा जा सकता है। ये टाइम यहाँ से पूछ लेता है। आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री उस माँ को समझाए कि स्तन से दूध निकलने में आमतौर पर बीस से पच्चीस मिनट लगते हैं, तभी सही मात्रा में दूध निकलेगा। परिवार के लोगों को स्तन का दूध निकालने के लिए आशा या आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री से मदद लेनी चाहिए ताकि वो माँ को स्तन से दूध निकालने का तरीका सिखा सके, ठीक है, हाँ क्योंकि इसकी जानकारी होनी चाहिए। कम वजन वाले नवजात बच्चे के घर पर आशा अधिक बार भेंट करती है और परिवार को कंगारू मदर केयर यानी कि के एम सी के बारे में बताती है।
ठीक है, तो ये क्यू आर इधर साइड में पढ़ लेते हैं। देखिए कम, हाँ इधर पढ़ेंगे, कम वजन के बच्चे के लिए माँ का दूध सबसे अच्छा आहार है। स्तनपान कराने में दिक्कत होने पर बच्चे को माँ के स्तन से दूध कटोरी में निकालकर चम्मच या पलादाई, है ना, पतले मुंह वाला चम्मच से पिलाना चाहिए। कोविड के दौरान भी स्तनपान जरूरी है। यदि माँ अथवा शिशु बीमार हो और दूध पिलाने अथवा पीने में सक्षम नहीं हो तो माँ के स्तनों से दूध निकालकर पिलाया जा सकता है। चलिए आगे देखिए, इसके बाद हाँ देखिए लिखा है ऊपरी ऊपरी आहार की शुरुआत करने का तरीका। बच्चे के विकास का सीधा संबंध उनके आहार से होता है। बच्चे की बढ़ती उम्र के साथ आहार लेने का तरीका, प्रकार व बारंबारता का ध्यान रखना जरूरी है, क्योंकि इसके अभाव में, हाँ क्योंकि इसके अभाव में कुपोषण व विकास में बाधा उत्पन्न होती है। यदि बच्चे को जबरदस्ती, है ना, से खिलाया जाए तो उल्टी अथवा, है ना, बिल्कुल खाने से अनिच्छा हो सकती है। शिशु के छः माह पूरे होने तक उसके पोषक तत्वों एवं ऊर्जा की आवश्यकता मां के दूध से ही पूरी होती है। छः माह तक सब कुछ बिल्कुल, हाँ। शिशु के छः माह पूरे होने पर हाँ केवल मां का दूध बच्चे की पोषण आवश्यकताओं के लिए पर्याप्त नहीं होता। जब छः माह का पूरा हो जाए उसके बाद जो है बिल्कुल, इसलिए एक बढ़ते बच्चे की पोषण जरूरतों को पूरा करने के लिए स्तनपान के साथ साथ अब ऊपरी आहार देना भी शुरू करना चाहिए। तो यहाँ पर देखिएगा, हाँ बिल्कुल देखेंगे, ध्यान से समझेंगे। छः माह के पश्चात माँ के दूध के साथ दिया जाने वाला आहार अथवा तरल पदार्थ ऊपरी आहार कहलाता है। बाजार में आसानी से उपलब्ध खाद्य पदार्थ जैसे देखिए कुरकुरे, बिस्किट, चिप्स आदि ऊपरी हाँ आहार की परिभाषा में नहीं आते। ठीक है, आहार का मतलब समझिए आय अनुसार ऊर्जा की आवश्यकता तथा माँ के दूध से मिलने वाली ऊर्जा की मात्रा, ऊर्जा कैलोरी, ठीक है, हाँ बिल्कुल, माँ ऊर्जा गैप, देखिए माँ के दूध से प्राप्त होने वाली ऊर्जा, ठीक है, हाँ तो आयु दी गई है देखो जीरो से दो महीने में, है ना, चार सौ से छः सौ के बीच में कैलोरी एवरीडे चाहिए, ठीक है, यहाँ पर देखिएगा तीन से पाँच महीने में देखिएगा बिल्कुल थोड़ा सा उससे ज़्यादा, उसके बाद छः से आठ में थोड़ा सा देखिएगा बिल्कुल, हाँ ग्राफ यहाँ पर देखिएगा, ठीक है, हाँ कहाँ तक जा रहा है, छः सौ तक जा रहा है, फिर नौ से ग्यारह, छः सौ को पार करता है, फिर आगे आठ सौ को भी पार कर देता है, ठीक है, हाँ माह दिया गया है, ये देखिए जीरो से दो महीने में, तीन से पाँच, छः से आठ, नौ से ग्यारह, बारह से तेईस, और इधर क्या है बोलो, ये ऊर्जा है दो सौ कितना, ठीक है, हाँ दो सौ, चार सौ, छः सौ, ठीक है, हाँ बिल्कुल जी बिल्कुल। चलिए अब आगे देखेंगे इसके बाद ये पॉइंट, ऊपरी आहार की शुरुआत करते समय ध्यान देने वाली बातें। अब देखिए यहाँ पर शिशु के छः माह तक सिर्फ और सिर्फ स्तनपान ही कराना चाहिए, लेकिन छः माह के बाद ऊपरी आहार शुरू करने के अलावा स्तनपान बिल्कुल दो वर्ष तक जारी रखना चाहिए। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन बना कि नहीं बना, दो वर्ष तक जो है स्तनपान का जारी रख सकते हैं। एक वर्ष तक के बच्चे के आहार में ऊपर से नमक व चीनी नहीं मिलाना चाहिए।
आगे बढ़ेंगे, इसके बाद पेज देखेंगे हम लोग 54 नंबर। अब 54 देखिएगा, बिल्कुल ये भी प्यारा सा है, सम, समझेंगे। लिखा है, शिशु को एक बार में एक तरह का खाद्य समूह देना, है ना, शुरू करना चाहिए। इससे बच्चे का स्वाद बनने में मदद मिलती है। कभी-कभी किसी खास तरह के भोजन पदार्थों से बच्चे को एलर्जी होती है। जब एक बार में एक खाद्य पदार्थ देते हैं तो इस खाद्य पदार्थ, है ना, इस तरह के खाद्य पदार्थों की पहचान कर लेनी चाहिए और आगे से बच्चे के भोजन में शामिल नहीं करना चाहिए। बच्चे को ऐसे खाद्य पदार्थ नहीं देने चाहिए जो कड़े हों अथवा उनके गले में फंस सकते हैं, जैसे कि मूंगफली के दाने, सेब की फांके, गाजर के कटे हुए टुकड़े, मटर या फिर चने के दाने आदि। दो या तीन चम्मच से आरंभ करते हुए खाने की मात्रा जो है वो धीरे-धीरे बढ़ानी चाहिए। भोजन खिलाने के पहले बच्चे को पानी या माँ का दूध नहीं पिलाना चाहिए, ठीक है। हाँ, ऐसा करने से बच्चे की जो भूख है वो प्रभावित होगी और वो कम खाएगा। आगे देखिए, बच्चे को खाना बनाते समय साफ पानी और बर्तन का प्रयोग करना चाहिए और खिलाते समय साफ हाथों का। सही आहार और व्यवहार का सबसे अच्छा सूचक है बच्चे का वजन, इसलिए आंगनवाड़ी केंद्र पर हर महीने वजन कराना चाहिए। यदि बच्चा बीमार होता है तो उसे चिकित्सक को जरूर दिखाना चाहिए। उसके बीमार की भी अवस्था में माँ को स्तनपान जारी करना चाहिए। उसका आहार बंद नहीं करना चाहिए, बल्कि थोड़ा-थोड़ा और बार-बार आहार देते रहना चाहिए। जब बच्चा स्वस्थ हो जाए तो उसके भोजन की मात्रा को बढ़ा देनी चाहिए, जब तक कि बच्चे का वजन पहले के बराबर ना हो जाए। आगे देखिए, अन्नप्राशन दिवस की बात करेंगे। हाँ, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। देखिए, अन्नप्राशन दिवस में छह माह पूर्ण कर चुके शिशु व उनके परिवार के सदस्यों, है ना, विशेषकर माँ को आंगनवाड़ी केंद्र पर बुलाकर ऊपरी आहार व स्तनपान के विषय में परामर्श दिया जाता है। छोटे बच्चे के भोजन में किस प्रकार का आहार, कितनी बार व कैसे खिलाएं, इन विषयों पर चर्चा की जाती है। आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री, ठीक है ना, हाँ, आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री इस दिवस में आने के लिए सभी धात्री माता को प्रेरित करे। इस दिवस के होने के कुछ दिन बाद आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री को उस घर पर जाकर फॉलो अप करना चाहिए, ताकि यह जानकारी मिल पाए कि माता को बताई गई जानकारी का पालन कर रही है कि नहीं। ठीक है, हाँ, यस, सही से पालन हो पा रहा है कि नहीं। चलिए अगले पेज की तरफ बढ़ेंगे तो अगला देखिए 55 नंबर।
यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देंगे, देखिए बच्चे के भोजन से संबंधित आवश्यक स्वच्छता व्यवहार। बच्चे में गंदगी एवं कीटाणुओं से होने वाली बीमारी से बचाव के लिए साफ सफाई एवं स्वच्छता एक प्रभावी उपाय है। अपने शिशु को होने वाली बीमारियों से बचाने के लिए माता को नीचे दिए गए स्वच्छता संबंधित व्यवहार को अपनाना चाहिए। प्रयोग करने से पहले देखिए साग सब्जी क्या करे बोलो, धो ले, है ना, बिल्कुल। आगे देखिए इसके बाद सबसे पहले तो धो ले। अब इसके बाद माँ को खाना पकाने और यस खाना पकाने और बच्चे को खाना खिलाने से पहले अपने हाथों को साबुन और पानी से अच्छे तरह से धोएं। खुले में शौच ना जाकर घर में बने स्वच्छ शौचालय का प्रयोग करना चाहिए। शौचालय का इस्तेमाल करने के बाद तथा बच्चे को शौच साफ करने के बाद साबुन और पानी से हाथ बिल्कुल, है ना, बिल्कुल हाँ, अच्छे से धोने चाहिए। यदि बच्चे को अंडा, मांस, मछली खिलाया जा रहा है तो ध्यान रखें कि वो ताज़ा और अच्छी तरह से पका हो। कच्चे फलों और पकाने से पहले सब्जियों को बहते पानी में अच्छे तरह से धो लेना चाहिए। अच्छे से खाना पकाने से कीटाणु मर जाते हैं, इसीलिए, है ना, इसीलिए शिशु के लिए बनाए जाने वाले भोजन को अच्छे तरीके से पकाना चाहिए और खाना पकाने के लिए सुरक्षित पानी का इस्तेमाल ही करना चाहिए। जहाँ तक संभव हो शिशु का भोजन ताज़ा होना चाहिए। गर्मी के मौसम में पका हुआ खाना, है ना, बिल्कुल दो घंटे से ज़्यादा देर तक नहीं रखना चाहिए। गर्मी में कितना बोलो, दो घंटे, हाँ, जब तक उसे रखने के लिए फ्रिज की व्यवस्था ना हो। फ्रिज की व्यवस्था हो तब तो चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखिए इसके बाद खाना बनाने के बाद भोजन को साफ बर्तन से ढककर रखना चाहिए ताकि धूल और मक्खियों से क्या है बोलो बचा जा सके। आगे इसके बाद देखिएगा अगला पेज, हाँ यहाँ पर देख लेंगे, देखिएगा साबुन पानी एवं हैंड सैनिटाइजर का प्रयोग, ठीक है, हाँ, नियमित चुमन के हाँ से सीखने सीखे तथा हाथ धोने का सही तरीका। देखिए सही तरीका क्या है, सीधा, उल्टा, फिर मुट्ठी, अंगूठा, नाखून और कलाई, ठीक है, ये सही तरीका है, ये पोजीशंस हैं। हाँ आगे देखिए इसके बाद बिल्कुल अब यहाँ पर देखिएगा बच्चों को साफ धुली हुई कटोरी में ही भोजन देना चाहिए। बच्चे की कटोरी में बचे हुए खाने को बाद में खिलाने के लिए नहीं रखना चाहिए, बल्कि उसे फेंक कर, हाँ उसे फेंक देना चाहिए। बच्चे को देने वाला आहार साफ तथा सुरक्षित स्थान पर रखना चाहिए। पीने का पानी, है ना, पीने के पानी को साफ बर्तन में ढककर रखना चाहिए। साफ सफाई के साथ ऊपरी आहार तैयार करने से तथा ढक कर रखने से आहार दूषित होने से बच जाता है, जिससे बच्चे को दस्त होने की संभावना में कमी आती है। लंबी डंडी के साफ बर्तन वाले हाँ से पानी निकालना चाहिए। हम्म, लंबी डंडी है ना कि साफ बर्तन से पानी निकालना चाहिए जिससे बाल्टी मटके का पानी गंदा ना हो सके। उपयोग किए गए बर्तनों को अच्छे है ना तरीके से धोकर सुखाकर और ढककर रखना चाहिए, ठीक है ना। चलिए तो यहाँ पर देखिएगा है ना, ये चैप्टर टू जो है आपका पूरा का पूरा मैंने यहाँ पर आपको रीड करा दिया। बिल्कुल हाँ, आपने पूरा का पूरा जो है चैप्टर टू रीड किया। बहुत सारे पॉइंट हैं यहाँ पर जो महत्वपूर्ण है, जो आपके एग्जाम के लिए बनते हैं, ठीक है। तो वीडियो को देखिएगा, क्योंकि थोड़ा सा जो क्लास है वो बड़ी है तो एक बार में तो नहीं बोलूँगा, चाहे आप चार से दस बार में देखिए वीडियो को, है ना। हाँ, चार से पाँच बार में देख लीजिए, क्योंकि एक घंटे प्लस का है तो बीस बीस मिनट करके आप देख लीजिए, पाँच से छः बार में देखिए, लेकिन वीडियो को पूरा जरूर देख लीजिएगा। और अच्छा लगे तो क्लास को आप लोग लाइक जरूर करेंगे। साथ ही प्रतिदिन जो है ठीक शाम आठ बजे इस चैनल पर लाइव क्लास होती है। Thank you everyone.